Hello everyone, welcome to the class. This is me Abhishek Sahu. Students, आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं क्लास 11 फिजिक्स का chapter 9 mechanical properties of solid in just one shot. Trust me guys, ये वन शॉट आपके लिए बेस्ट वन शॉट होने वाला है, बिकॉज जब आप इस वीडियो के एंड तक पहुंचेंगे देन यू विल फील कि सर इससे ज्यादा आसान ये चैप्टर नहीं हो सकता था। बिकॉज मैं जो काम कर रहा हूं ना, वो बस मेरा एक ही काम है कि कैसे भी किया जाए लेकिन आपके लिए चैप्टर को, आपके लिए चीजों को आसान बनाया जाए, तब जाकर के मेरा काम करना वर्दी होगा। ट्रस्ट मी गाइस कि आप अगर मुझे यहां पर एक घंटा अपना दे रहे हैं तो बस आप ये मान के चलिए कि मैं आपको उस एक घंटे को वर्दी बनाऊंगा, बस इतना मेरा काम है। और अगर आप चाहते हैं कि इस चैप्टर की जो आसान से आसान जो वन शॉट नोट्स हैं या आपको डाउनलोड करने हो तो इसके लिए आपको जो हमारा टेलीग्राम चैनल है Abhishek Sahu Sir Physics, इसको जरूर ज्वाइन कर लेना, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अगर ये लिंक फंक्शन नहीं करती है तो आप टेलीग्राम पर मैनुअली जाकर के सर्च कर लेना Abhishek Sahu Sir Physics. YouTube से भी पहले नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे मिल जाती है, एकदम जो है एग्जाम से पहले धूम मचाने वाले, एकदम बवाल कटेगा, टेंशन मत लेना। ठीक, ज्वाइन कर लेना चैनल को। अगर आप चाहते हैं कि आप सच में अपने एग्जाम में फिजिक्स के क्लास 11 के एग्जाम में शानदार स्कोर करें तो उसके लिए आपको करना पड़ेगा एडुकार्ट का सैंपल पेपर आप जरूर से प्रैक्टिस करें। भाई देखो, मैं आपको बता दूं, सैंपल पेपर में आपको ऐसे क्वेश्चन मिलने वाले हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं। इस बुक में आपको 10 सैंपल पेपर मिलेंगे जिसके अंदर आपको ऐसे क्वेश्चंस का कंपाइलेशन मिलेगा जो कि आपसे आपके क्लास 11 में डायरेक्टली पूछे जा सकते हैं। इन्होंने बहुत सारी रिसर्च करी हुई है उसके ऊपर, उसके बाद इन क्वेश्चंस को इस, इस बुक में कंपाइल करा हुआ है। इसके साथ साथ आपको इन क्वेश्चंस का जो सॉल्यूशन मिलेगा उसका एक्सप्लेनेशन आपको इस तरह से मिलेगा कि एक बच्चा की जो थॉट प्रोसेस है ना, जो थिंकिंग प्रोसेस है, उस चीज को इन्होंने टैकल करते हुए इसका एक्सप्लेनेशन यहां पर दिया हुआ है। ठीक, तो आपको इस बुक को जरूर से परचेज करो, प्रैक्टिस करो। इस बुक में आपको इसके साथ साथ सैंपल ऊपर के साथ साथ आपको टॉपर्स की जो टिप्स हैं और टाइम मैनेजमेंट में जो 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 टिप्स होती हैं वो भी आपको मिल जाएंगी। और जो सबसे ज्यादा जरूरी चीज है वो ये है कि एग्जाम टाइम पर क्योंकि हमें क्विक रिवीजन की जरूरत होती है, हमें ऐसे पॉइंट्स की जरूरत होती है जो कि हमारे दिमाग में बने होने चाहिए, छपे होना चाहिए। तो इन्होंने क्या करा हुआ है एडुकार्ट सैंपल पेपर ने, भाई इसके अंदर ना आपको हर एक चैप्टर का माइंड मैप मिल जाएगा और माइंड मैप कुछ इस तरीके से मिलेगा कि एक चैप्टर के जितने भी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं ये सारे कवर हो जाएंगे और बस आपको सिर्फ इनकी एक एक बार रीडिंग कर लेनी है। तरीके से किस तरह से चीजों को लिंक करा जाता है इसमें बहुत बढ़िया तरीके से डिजाइन करा हुआ है। क्लियर है? तो इसकी जो लिंक है ये मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में जरूर दे दूंगा, एक बार आप इसको चेक कर लेना। क्लियर है? नाउ अभी हम इस चैप्टर की ओर आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले हमें पढ़ना है सबसे पहले हमें पढ़ना है Mechanical Properties of Solid की शुरुआत में हम जानते हैं कि भाई मैटर जो होता है, मतलब पहले हमें पढ़ना है मैटर। तो मैटर जो है बेसिकली वो तीन टाइप का है। मैंने कहा बेसिकली तीन टाइप का है, जो बेसिक फॉर्म है मैटर के वो है सॉलिड, लिक्विड और गैस। फिर हम सॉलिड को देखते हैं कि भाई सॉलिड तो वो सब्सटेंसेस होते हैं जिनको हम होल्ड कर सकते हैं, स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं, हाँ एकदम ठोस से होते हैं। तो सॉलिड भाई दो टाइप के हैं, एक वैसे जैसे कि ग्लास हो गया और एक वैसे जैसे कि रबर हो गई। बोला सर ये ऐसे कैसे? हाँ देखो जैसे कि ग्लास आप देखेंगे तो ग्लास पे आप फोर्स लगाएंगे, हाँ तो क्या होता है, ग्लास टूट जाता है। जबकि रबर भी सॉलिड है, लेकिन ये ऐसा सॉलिड है कि आप इसे फोर्स लगाएंगे तो स्ट्रेच हो जाएगा। हाँ मतलब अपने शेप को चेंज कर लेता है, ये अपने साइज को चेंज कर लेती है रबर, है तो सॉलिड ही, और जब आप फोर्स हटाते हो तो वापस अपने शेप में आ जाती है, साइज में आ जाती है। तो ये भी सॉलिड है और ये भी सॉलिड है, है ना। तो हमें क्या करना है, अब हमें इसको पढ़ना है कि भाई रबर के पास ऐसा क्या है। हाँ चलिए, तो बेसिकली हम जानते हैं कि रबर सर इलास्टिक होती है। अब यहीं से जुड़ा हुआ एक मिथ आपको समझाते हैं जो स्टार्टिंग में हमें बड़ा ही आ, सोचने में मजबूर कर देता है कि इसे मान के चलो कि मेरा ना पैंट इलास्टिक है। हाँ मैंने कहा मेरी जो जो कपड़ा है, ये ये शर्ट जो है ये इलास्टिक है, या ये इलास्टिक बढ़िया है। इसका मतलब क्या हुआ, जब भी मेरे दिमाग में आता है इलास्टिक तो सबसे पहली चीज जो दिमाग में आती है वो ये है कि खिंचाई होगी कोई चीज, है कि नहीं। मैंने कहा ये देखो मेरा पैंट बड़ा इलास्टिक है, इसको मैं भी पहनता हूं, इसको मेरे भैया भी पहनते हैं। तो सामने वाला इंसान समझ गया इलास्टिक है मतलब ये ज्यादा खिंच जाता है, इसलिए ये भी पहन लेता है, इसका भैया भी पहन लेता है, है कि नहीं। तो जब हम ये जनरली ये डेली लाइफ में जब सोचते हैं इलास्टिक, तो हमारे दिमाग में जो पहली चीज आती है वो आती है खिंचने से रिलेटेड है कि जरूर कोई चीज खिंच रही होगी। लेकिन जब हम फिजिक्स पढ़ने आते हैं तो हमारे दिमाग में एक अलग ही कॉन्सेप्ट बिठाया जाता है कि इलास्टिक का मतलब वो नहीं होता जो खिंचे, इलास्टिक का मतलब ठीक ऑपोजिट होता है। इलास्टिक मटेरियल हम उन मटेरियल को बोलते हैं, वो मटेरियल जो किसी भी तरह के शेप में और साइज में जो चेंज हो रहा है उसको मना करे, उसको अपोज करे, उस मटेरियल को हम बोलते हैं इलास्टिक मटेरियल। जैसे मान के चलो कि आपने किसी चीज को खींचा, आपने खींचा उसको, तो वो मटेरियल जितना ज्यादा अपोज करेगा उस चेंज इन साइज को, उतना ही ज्यादा इलास्टिक मटेरियल कहा जाएगा। लेकिन उसने अपोज तो किया, लेकिन हमने उसको पकड़ के खींच दिया, तो इसकी इलास्टिसिटी के कारण ये मटेरियल वापस खिंच गया है, लेकिन जैसे आप इसको छोड़ोगे वापस से अपने साइज को, शेप को रीगेन करेगा, वापस से ओरिजिनल साइज को, शेप को ये अचीव करने की कोशिश करेगा।
तो इलास्टिसिटी जब हम डेली लाइफ में सुनते हैं तो हमारे दिमाग में आता है जो चीज जितनी ज्यादा स्ट्रेच हो जाए वो उतनी ज्यादा इलास्टिक है। जबकि हम अब फिजिक्स में पढ़ रहे हैं कि जो चीज जितनी ज्यादा स्ट्रेच हो जाए वो उतनी ही कम इलास्टिक है, वो उतनी ही कम इलास्टिक है। लार्जर डिफॉर्मेशन लेसर इलास्टिसिटी। तो सर अब मुझे यह बताओ कि इलास्टिसिटी एक्चुअल में है क्या? तो याद रखिए इलास्टिसिटी एक्चुअल में ऑपोजिशन है, ऑपोजिशन है to the change in its shape and size. कोई बॉडी जितना ज्यादा मना कर सकती है कि भाई मेरा साइज चेंज मत करो, मेरा शेप चेंज मत करो, उसकी उतनी ही ज्यादा इलास्टिसिटी होती है। अब बॉडी खिंच गई तो इलास्टिसिटी ज्यादा कैसे होगी? वो अपने शेप को, साइज को रीगेन कर ले। तो बेसिकली इलास्टिसिटी किसी बॉडी की वो प्रॉपर्टी है कि वो फोर्स लगने पे खुद के साइज एंड शेप को चेंज होने से मना करे, और अगर खिंच गया है, स्ट्रेच हो चुका है, तो जैसे ही जैसे ही फोर्स हटाया जाए, जैसे ही डिफॉर्मिंग फोर्स हटाया जाए, वैसे अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज को रीगेन करने की कोशिश करे। तो बेसिकली इलास्टिसिटी क्या है? इलास्टिसिटी ऑपोजिशन है, मना है, विरोध है to the change in shape and size. तो जो हम डेली लाइफ में सुनते हैं वो हमारा एक गलत कॉन्सेप्ट है। क्लियर है ना? हालांकि जो रबर है वो इलास्टोमर का एग्जांपल है, इसलिए हम उसको इलास्टिक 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 बोल देते हैं। क्लियर? रबर भी इलास्टिक है, ये बात सही है, रबर भी इलास्टिक है कि हम खींचते हैं, खिंच जाती है और वापस अपने शेप में जाती है। लेकिन होता क्या है, रबर कम इलास्टिक है, रबर इज लेस इलास्टिक, क्योंकि रबर पर हम फोर्स लगाते हैं और जल्दी से खिंच जाती है, तो रबर इज लेस इलास्टिक। ठीक, चलिए आगे आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है, which is more elastic, steel और rubber, and give reason why. ऐसा आपको दे दिया तो आपको समझना है कि आपके पास एक स्टील का वायर है, स्टील, और आपके पास एक रबर का वायर है। आपने दोनों के पास same diameter, same thickness, same length वगैरह सब कुछ है, आपने दोनों पर इक्वल फोर्स लगाया, तो आप मुझे बताइए कि किसकी लेंथ ज्यादा बढ़ जाएगी? ऑब्वियस सी बात है, रबर में जो चेंज होगा, रबर में डिफॉर्मेशन होगा, वो ज्यादा होगा, तो इसका मतलब रबर कम इलास्टिक है, क्योंकि इलास्टिक का मतलब बच्चों अब क्या है, इलास्टिक का मतलब कौन कितना अपोज कर सकता है, कौन कितना मना कर सकता है। तो भाई स्टील ज्यादा मना कर सकती है, स्टील ज्यादा अपोज कर सकती है इक्वल फोर्स पे रबर की कंपैरिजन में, तो steel is more elastic, more elastic than rubber. तो हमने क्या बोला, deformation on steel is less than rubber, so steel is more elastic than rubber. Simple सी बात है। चलिए ये तो चीजों का एक तरीका हुआ बताने का। आगे आप ये सीखने वाले हैं इसी वीडियो में कि हम इसको यंग्स मॉडुलस के टर्म्स में भी बताएंगे कि स्टील का यंग्स मॉडुलस ज्यादा होता है और रबर का यंग्स मॉडुलस कम होता है। क्लियर हुआ सर? ये कौन सी बात हुई तो आपको समझा देंगे, घबराओ मत। क्लियर है ना? ये आपको आगे पढ़ने को मिलेगा इसी वीडियो के अंदर। नाउ तो अभी समझते हैं प्लास्टिसिटी क्या होता है। तो इलास्टिसिटी का जस्ट ऑपोजिट प्लास्टिसिटी। मैंने कहा इलास्टिसिटी का मतलब प्रॉपर्टी टू रीगेन, वापस अपनी ओरिजिनल शेप एंड साइज पे आना। और प्लास्टिसिटी का मतलब है कभी अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज में मत आना। मतलब परमानेंट डिफॉर्मेशन को, यदि आपने किसी बॉडी पे फोर्स लगाया, आपने किसी रॉड को खींचा, आपने किसी वायर को खींचा, आपने किसी स्प्रिंग को खींचा गाइस, और वो कभी अपनी ओरिजिनल शेप एंड साइज में लौट करके ना आ पाए, तो हम बोलेंगे अब ये क्या हो गई, अब ये प्लास्टिक स्टेट में पहुंच गई। कहां पहुंच गई? अब ये प्लास्टिक स्टेट में पहुंच गई। प्लास्टिक मतलब ऐसे नहीं बोला प्लास्टिक ले लो, टीन ले लो, टप्पर ले लो, समझे? प्लास्टिक स्टेट का मतलब है स्टेट जिसमें बॉडी परमानेंट डिफॉर्मेशन, परमात्मा में विलीन हो जाए कि अब इसको तो वापस से अर्थ, अर्थ पर लौटने की, वापस से इसको इस माया नगरी में लौटने की जरूरत ना पड़े, तो हम इसको बोलते हैं भाई ये बॉडी कैसी बन गई, प्लास्टिक बॉडी। तो plasticity is the permanent deformation, वो प्रॉपर्टी कि भाई अब ये बॉडी दोबारा से कभी इस माया जाल में, दोबारा से कभी इस बॉडी अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज में लौटने की कोशिश नहीं करेगी, और ऐसी स्टेट को हम प्लास्टिक स्टेट और ऐसी प्रॉपर्टी को हम प्लास्टिक प्रॉपर्टी, सॉरी प्लास्टिसिटी बोलते हैं। अच्छा ये बताओ, कोई भी बॉडी हमेशा याद रखना ना तो परफेक्टली इलास्टिक होती है और ना ही परफेक्टली प्लास्टिक होती है। तो हर बॉडी जो होती है ये nature of every body lies between this limit, from elastic to plastic, her body इन दोनों के बीच में ही लाई करती है, है ना। चलिए नाउ आगे हम बढ़ेंगे और अब हम, अब हम ये समझेंगे कि जब हम किसी बॉडी को खींचते हैं तो बॉडी वापस से रीगेन करने की, अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज को वापस से अचीव करने की कोशिश क्यों करती है, या किसी बॉडी को दबाते हैं तो वो वापस से अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज को रीगेन करने की कोशिश क्यों करती है आखिरकार। तो इसको साइंटिस्ट ने, या इसको हम समझ सकते हैं using spring model, using spring model. देखो होता क्या है कि हर एक मटेरियल के अंदर होते हैं एटम, होते हैं कि नहीं होते? तो होता क्या है कि भाई देखो, जैसे मान के चलो ये एक एटम है और ये एक एटम है, अब इन दोनों एटम के बीच में कुछ ना कुछ सेपरेशन तो होगी होगी, तो हमने कहा इन दोनों एटम के बीच में कोई सेपरेशन है और इसको हम नाम दे दिया are not. ठीक, अभी ये इतनी सेपरेशन है दो एटम के बीच में कि भाई अभी ना तो ये एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं और ना ही रिपेल कर रहे हैं। लेकिन जरा आप ये सोचो कि जब आप इन दोनों को, जब आप स्ट्रेच करोगे, जब आप क्या करोगे, जब आप इनको स्ट्रेच करोगे, खींचोगे, मतलब आप इस डिस्टेंस को बढ़ाओगे, डिस्टेंस जब आप बढ़-, बढ़ाओगे किससे, are not से, जो इनके बीच की ओरिजिनल डिस्टेंस है, अगर आप उससे ज्यादा डिस्टेंस करोगे तो इसका मतलब क्या है, ये दोनों क्या करेंगे, ये दोनों अट्रैक्ट करने की कोशिश करेंगे ना। तो जब डिस्टेंस are not से ज्यादा होती है तो फोर्स कौन सा लगता है, अट्रैक्शन फोर्स। किसके बीच में, दो एटम्स के बीच में कैसा फोर्स लगा, अट्रैक्शन, इसको हम बोलते हैं इंटर एटॉमिक फोर्स। ठीक, अभी क्या हुआ, जब आप इसको क्या कर रहे हो, जब आप इसको दबा रहे हो, तो क्या होगा, आप इस डिस्टेंस को कम कर रहे हो तो रिपेल करेंगे। रिपेल करेंगे इसका मतलब जब आप इस डिस्टेंस को आर नॉट से आर नॉट से छोटी कर रहे हो, जब डिस्टेंस are not से छोटी हो जाए तो क्या होगा, तो यहां पर ये दोनों एटम एक दूसरे को रिपेल करेंगे क्योंकि वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे जाना चाहते हैं। क्लियर है? और जब डिस्टेंस are not के मतलब ओरिजिनल डिस्टेंस के बराबर ही है तो कोई फोर्स नहीं लगेगा, तो हम इसको बोलते हैं नो फोर्स बिटवीन देम। आप इसको ऐसे समझ सकते हो स्प्रिंग मॉडल से कि भाई जैसे मान लीजिए जो बॉन्ड जो बन रही है दो एटम्स के बीच की, आप इसको स्प्रिंग से ध्यान रख लो। कैसे? स्प्रिंग से। मान के चलो ये क्या है, ये स्प्रिंग है, ये एटम है, ये एटम स्प्रिंग है। खींचोगे मतलब जब आप डिस्टेंस को are not से बड़ी करोगे, जब डिस्टेंस are not से बड़ी जब खींचोगे तो स्प्रिंग क्या करती है, सुकड़ेगी मतलब अट्रैक्ट करेगी। जब दबाओगे तो स्प्रिंग एक्सपेंड करती है मतलब रिपेल करेगी, है कि नहीं? और जब आप जैसा कैसा छोड़ोगे तो कोई भी फोर्स नहीं लगेगा। तो ये होती है इंटर एटॉमिक फोर्सेस बिटवीन या जो है elastic behaviour of interatomic forces. Clear है? अब इसी चीज को ना ग्राफ के फॉर्म में समझा जाता है कि, अ, एटम्स के बीच में कब कब कितना कितना फोर्स लगता है। तो देखिए जरा, तो क्या होता है, जैसे मान के चलो ये जो चीज मैंने आपको अभी बताई इसको हम ग्राफ के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं। मान के चलो इस एक्सिस पे हमने क्या बताया, इस एक्सिस पर हमने बताया कि भाई फोर्स है, क्या है, फोर्स है, ठीक, सॉरी, इस एक्सिस पर मैं आपको बताता हूं कि ये क्या है, इंटर एटॉमिक डिस्टेंस। और इस एक्सिस पर हम रिप्रेजेंट करते हैं, मतलब ये ग्राफ बनाना होता है आपको, ये हो गया इंटर एटॉमिक फोर्स। क्लियर है नाउ? तो अभी हम क्या देखते हैं कि ये जो फोर्स लग रहा है ये कुछ इस तरह से बिहेव कर रहा है, ये देखो इस तरीके से। अब इसमें आप क्या देख रहे हो कि जब आपने क्या देखा, जब जो डिस्टेंस है ये are not के बराबर है, किसके बराबर है, जब ये डिस्टेंस are not के बराबर है, दो एटम्स के बीच के डिस्टेंस जब ओरिजिनल डिस्टेंस के बराबर है तो कोई भी फोर्स नहीं लगेगा। आप ये देख रहे हो वाई एक्सिस में कहां पर ये पॉइंट, बिल्कुल बीचों बीच, कोई फोर्स नहीं लग रहा। अगर, अगर आप ये देखिए कि जब डिस्टेंस कम हो जाएगी, जब are not से कम डिस्टेंस हो जाएगी तो फोर्स जो लगेगा that will be repulsive. कौन सा? रिपल्सिव। और जब डिस्टेंस are not से ज्यादा है, जब आप ज्यादा करोगे तो वो ऑब्वियस सी बात है वो अट्रैक्ट करेगा। तो फोर्स जब अट्रैक्टिव फोर्स कब लगेगा, जब डिस्टेंस are not से ज्यादा होगी। तो नीचे की साइड एक्सिस पे आप हमेशा अट्रैक्टिव फोर्स दिखाते हो और एक्सिस पे ऊपर की साइड आप हमेशा रिपल्सिव फोर्स दिखाते हो। हमेशा याद रखना, हमेशा याद रखना कि जब नेगेटिव एनर्जी होती है, देखो मैं एनर्जी छोड़ो अभी, तो आप ऊपर की साइड क्या बताओगे, ऊपर की साइड बताओगे रिपल्सिव फोर्स और नीचे की साइड आपको दिखाना है अट्रैक्टिव फोर्स। जब डिस्टेंस are not है तो कोई भी फोर्स नहीं लग रहा, देख लो यहां पे। और जब डिस्टेंस are not से कम है तो देखो are not से कम मतलब रिपल्सिव फोर्स ऊपर की साइड, और ये वाली डिस्टेंस are not से ज्यादा है तो अट्रैक्टिव फोर्स हो रहा है। तो आप यहां पर देखो कि अट्रैक्टिव फोर्स मैक्सिमम कब है, अट्रैक्टिव फोर्स किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे मैक्सिमम है। और उसके बाद जैसे कभी भी आप मान के चलो कि स्प्रिंग को जब आप और ज्यादा देखो, पहले आप स्प्रिंग को खींचोगे तो वो अट्रैक्ट करेगी, लेकिन अगर आपने स्प्रिंग को और ज्यादा ही खींच दिया तो क्या होगा, धीरे धीरे उसका अट्रैक्शन खींचने की जो प्रॉपर्टी है वो कम होती चली जाएगी। तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे अट्रैक्शन कैसा है, मैक्सिमम। अट्रैक्शन कैसा है, अट्रैक्शन कैसा है, मैक्सिमम है, ठीक। और उसके बाद ये अट्रैक्शन कैसा, this is tending towards zero. आप इसको क्या, क्या बोलेंगे, this is tending towards zero. Clear. आप ज्यादा डिस्टेंस बढ़ाओगे इंटरएटमिक तो अट्रैक्शन क्या हो जाएगी, धीरे धीरे कम, क्योंकि बॉन्ड जितनी दूर उतनी जो है इसमें जो वीकनेस है वो आने लग जाएगी। क्लियर है नाउ? तो आप इसको समझिए, यहां पर इस चीज को मैंने यहां पर लिख भी दिया है और क्या लिखा है, when interatomic separation R is large, जब इंटरएटमिक सेपरेशन ज्यादा होती है तो potential energy of atom is negative. हमेशा याद रखो, कभी भी जब नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी होती है तो हमेशा अट्रैक्शन होता है, हमेशा क्या होता है, अट्रैक्शन। और जब पॉजिटिव पोटेंशियल एनर्जी होती है वो हमेशा रिपल्जन होता है। क्या होता है, repulsion. Positive potential energy repulsion को बताता है, नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी अट्रैक्शन को बताता है। बताओ जरा, ग्राफ समझ में आया? चलिए आगे बढ़ जाते हैं। नाउ अभी देखो, ये जो बातें मैंने आपको बताई ये सब बातें हमने यहां पर लिख करके रखी हैं। और हम अभी हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक आ जाता है that is stress. अरे सर, सर फटा जा रहा है सर, बिल्कुल भयंकर स्ट्रेस है सर, भयंकर स्ट्रेस, क्या करें, क्या करें बताओ जरा। जब भयंकर स्ट्रेस होती है तो क्या करें, झंडू बाम लगा लें, <laughs> है कि नहीं है? जब देखो, जब अपन बोलते हैं ना स्ट्रेस तो लगता है कि एकदम अंदर से टेंशन हो रही है, ऐसी लगता है कि लगता है। लेकिन जब बोलते हैं पेरेंट्स का बड़ा प्रेशर है यार, क्या करूं, है कि नहीं, तो ऐसे केस में क्या होता है, पेरेंट्स का प्रेशर, एग्जाम की स्ट्रेस, पेरेंट्स का प्रेशर है या जरूर थोड़ा है पेरेंट्स को क्यों <laughs> विलन बनाए, है कि नहीं। तो आप जो बोला जो है टीचर्स का प्रेशर है, लेकिन ज्यादातर हम सुनने को मिल जाता है पेरेंट्स का प्रेशर है सर। तो पेरेंट्स का प्रेशर, बॉस का प्रेशर, हाँ सीनियर का प्रेशर, तो ये चीज क्या होती है, प्रेशर जब बोलते हैं तो बाहर से पड़ता है, प्रेशर जब बोलते हैं तो बाहर से, स्ट्रेस मतलब टेंशन, मतलब अंदर से, समझे कि नहीं समझे। तो एक्चुअल में स्ट्रेस क्या है, स्ट्रेस कुछ भी नहीं है, स्ट्रेस कुछ भी, देखो मैं आपको एक बताऊं, फोर्स जो होता है ना, फोर्स, उसके अलग अलग नाम होते हैं। जैसे कि रस्सी में लगे फोर्स तो टेंशन, रस्सी में लगे तो टेंशन, लिक्विड की सरफेस पे लगे तो सरफेस टेंशन, दो मासेस के बीच में लगे तो ग्रेविटेशनल फोर्स है, दो चार्जेस के बीच में लगे तो इलेक्ट्रिक फोर्स है, है कि नहीं। तो जो प्रेशर, प्रेशर अगर एरिया पे लगे, मतलब फोर्स अगर एरिया पे लगे तो प्रेशर, फोर्स अगर एरिया पे लगे लेकिन अंदर से तो स्ट्रेस, है कि नहीं। देखिए समझिए बात को जरा, जरा ध्यान से। देखो एक्चुअल में क्या हो रहा है, हो ये रहा है कि अगर मेरे पास एक बॉडी है ये, यदि मैं इसको स्ट्रेच करता हूं या कंप्रेस करता हूं, कुछ भी करूं, जैसे मान के चलिए ये मैंने इसको स्ट्रेच किया, ओके, अब मैंने इसको स्ट्रेच करा या चलो कंप्रेस कर लें, आपको हो सकता है ज्यादा समझ में आए। चलो मैंने इसको ऐसे दबाने की कोशिश की, मैं इसको ऐसे दबा रहा हूं, क्लियर है, और मैंने लगाया 100 न्यूटन का फोर्स यहां से और 100 न्यूटन का फोर्स यहां से। तो ये बॉडी क्या चाहेगी, ये बॉडी चाहेगी कि मेरा जो शेप है ना या मेरा जो साइज है ना, इसको आप चेंज मत करो। तो हर एक बॉडी के अंदर खुद को डिफेंड करने की एक शक्ति होती है, होती कि नहीं होती? तो ये बॉडी भी, और वैसे भी न्यू, जो न्यूटन का रूल तो कहता ही है, law every action is equal and opposite reaction. तो आपने 100 न्यूटन यहां से लगाया और 100 न्यूटन यहां से लगाया, तो ये बॉडी भी अपोज करने के लिए 100 न्यूटन यहां पे लगाएगी और 100 न्यूटन यहां पे लगाएगी। तो एक्चुअल में इसने क्या किया, इंटरनली फोर्स लगाया। एक्चुअल में हमने जो फोर्स लगाया था उसको अपोज करने के लिए, उसको मना करने के लिए इस बॉडी ने अपने अंदर एक फोर्स जनरेट करा जो कि इसके साइज को रिस्टोर करना चाहता है, जो कि इस, इसके साइज को रिस्टोर करना चाहता है, अपनी ओरिजिनल पोजीशन में लाना चाहता है। और इस restoring force per unit area को हम बोलते हैं स्ट्रेस। इस restoring force per unit area को हम बोलते हैं स्ट्रेस। इतनी सारी बातें मैंने क्यों बताई भाई? अंदर से लगे इसलिए स्ट्रेस है, समझिए, अंदर से लगे इसलिए स्ट्रेस है। बाहर से लगा होता ना तो प्रेशर, जो मैं लगा रहा हूं ना मैं उसको प्रेशर बोल सकता हूं, अंदर से लगे वो स्ट्रेस है। समझ में आ रही बात? बात समझ, फोर्स पर यूनिट एरिया की मैं बात कर रहा हूं, क्लियर नाउ? अभी देखिए, the internal restoring force, the internal restoring force per unit area of cross section is called stress. बात समझ में आ रही है ना? नाउ अभी देखिए होता क्या है कि अब कुछ कहने कहने की बातें हैं। कहने कहने की बातें क्या है कि मैं ये कहता हूं कि मैंने मान के चलिए 100 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर की स्ट्रेस लगाई, और ये कहने को मिल जाएगा we apply stress of 100 newton per metre square. तो कहा जाता है कि हमने 100 न्यूटन पर मीटर मीटर स्क्वायर की स्ट्रेस लगाई, जबकि बॉडी खुद के अंदर स्ट्रेस जनरेट करती है। हम नहीं बॉडी पे स्ट्रेस लगाते हैं, हम तो फोर्स पर यूनिट एरिया लगा रहे हैं, लेकिन क्या हो रहा है, इसने बराबर से उतनी स्ट्रेस को जनरेट कर लिया। तो ये जितना हम लगाएंगे उतनी ही स्ट्रेस जनरेट करेगी। तो हम इसको कह भी देते हैं कि हमने, क्योंकि देखो इसने जनरेट करी, इसका मतलब क्या है, हमारे कारण तो करी ना, तो हम क्या देते हैं कि हमने जो है इस पे 100 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर की स्ट्रेस लगाई है। क्लियर है? और जब भी हम स्ट्रेस की बात करते हैं तो हम एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन की बात करते हैं। एरिया का मतलब होता है पूरा एरिया, और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन का मतलब होता है कि जिस पार्ट को आप देख रहे हो जहां पे फोर्स लग रहा है, सिर्फ उसी क्रॉस सेक्शन को आपको कंसीडर करना होता है। तो स्ट्रेस का जो फॉर्मूला, तो basically stress is a restoring force. Clear now? तो स्ट्रेस का फॉर्मूला होता है force applied upon area of cross section. Force applied, force applied क्यों बोला? तो स्ट्रेस तो खुद से लगती है, लेकिन हमने क्या बोला फोर्स अप्लाइड, क्योंकि जितना फोर्स हम लगाएंगे उतना ही फोर्स वो बॉडी restore करने की कोशिश करेगी। क्लियर? तो स्ट्रेस का formula force upon area of cross section, that means we can write here F upon A, F upon A. Force क्या है? फोर्स है न्यूटन, एरिया क्या है? मीटर स्क्वायर, तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अगर हम बात करें डायमेंशन की तो डायमेंशन हो गई इसकी M L minus one T minus two, M L minus one T minus two. Okay, now आगे बढ़ जाते हैं। अब स्ट्रेस जो होती है हमारी तीन टाइप की होती हैं। First one is tensile stress. क्या? Tensile stress, tensile stress, tensile stress जो है आपकी, इसको हम बोलते हैं लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेस। टेंसाइल स्ट्रेस का दूसरा नाम है लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेस। जब हम ऐसे खींचते हैं, जब बॉडी को स्ट्रेच करें तो हम बोलते हैं कि इसके अंदर जो स्ट्रेस जनरेट हो रही है that is called tensile stress. जब हम बॉडी को कंप्रेस करें, दबाएं, तब जो इसके अंदर स्ट्रेस जनरेट होगी इसको हम बोलते हैं कंप्रेसिव स्ट्रेस। और जब हम बॉडी को ना तो स्ट्रेच करें ना दबाएं, लेकिन कुछ उस तरह से करें कि उस पर टेंजेंशियल फोर्स लगे। कैसा लगे? टेंजेंशियल फोर्स। जैसे कि ये हमारे पास एक बॉक्स है, इसकी एक सरफेस को हमने फिक्स करके रखा हुआ है और दूसरी सरफेस पे हमने इस तरह से कुछ टच करते हुए टेंजेंशियल फोर्स लगाया, तो ये क्या हो जाएगा? ये कुछ ऐसे से ऐसा हो जाएगा, ये, ये बॉक्स ऐसे से ऐसा हो जाएगा। कई बार नहीं होता कि, अ, स्कूल में या कोचिंग में कोई बेंच जो है, अ, हिल रही है, तो हम क्या देखते हैं कि वो नीचे से तो सही टिकी हुई है लेकिन ऊपर से ऐसे ऐसे हिल रही है, तो उसको कौन सी स्ट्रेस बोलोगे? That is called, that is called shear stress. क्या बोलते हैं उसको? Shear stress. तो हम इसको बोलते हैं ये क्या हो रही है? ये शियर हो रही है। क्या हो रही है? ये शियर हो रही है। तो शियर स्ट्रेस कब जनरेट होती है? जब हम किसी बॉडी पर टेंजेंशियल फोर्स लगाते हैं तो वहां पर जो स्ट्रेस जनरेट होती है that is shear stress. तो आप यहां पे बोल सकते हैं कैसा फोर्स लगता है? Tangential force. फॉर्मूला सबका वही है, force upon area of cross section. Clear? Now आगे बढ़ जाते हैं, स्ट्रेन की बात करते हैं। जब भी हम किसी बॉडी पर स्ट्रेस लगाते हैं, देखो ऑब्वियस सी बात है भाई स्ट्रेस तो अंदर से ही लग रही है, लेकिन जितनी हमने फोर्स लगाया उतना ही ये इक्वल एंड ऑपोजिट फोर्स लगाती है, तो सेम वैल्यू हो जाती है। तो इसलिए हम बोलते हैं कि हमने किसी बॉडी पे स्ट्रेस लगाई, मान के चलो, तो जब, जब हमने किसी बॉडी पर स्ट्रेस लगाई, चाहे वो टेंसाइल हो या वो कंप्रेसिव हो या वो शियर स्ट्रेस हो, तो हर केस में क्या होता है भाई, कोई ना कोई वैल्यू बदलेगी। जैसे आपने स्ट्रेच किया तो लेंथ में चेंज आया, हाँ लेंथ में चेंज आ सकता है, कंप्रेस किया लेंथ में चेंज आ सकता है, या वॉल्यूम में चेंज आ सकता है। तो हम ये बोल सकते हैं जब हम किसी बॉडी पर स्ट्रेस लगाते हैं, जब हम किसी बॉडी पर फोर्स लगाते हैं, डिफॉर्मिंग फोर्स लगाते हैं, तो उससे उसकी लेंथ, वॉल्यूम वगैरह वगैरह ये चीजें चेंज हो सकती हैं। मतलब हम ये बोल सकते हैं कि जब हम किसी बॉडी पर डिफॉर्मिंग फोर्स लगाते हैं तो उस बॉडी की डायमेंशन चेंज हो जाती है। क्या चेंज हो जाती है? डायमेंशन। तो स्ट्रेन हमें ये बताती है, स्ट्रेन हमें ये बताती है कि भाई उसकी डायमेंशन कितनी चेंज हो गई with respect to original dimension. हम ऐसा बोल सकते हैं कि change in dimension per unit original dimension is called strain.
It's called strain. मतलब हम ये बोल सकते हैं कि अगर हमारे पास एक बॉडी खींचा तो उसकी लेंथ चेंज होगी, तो हम बोलेंगे change in length upon original length. Volume change हुआ तो change in volume upon original volume. Clear है? तो यहां पर हम सभी चीजों को कंसीडर करते हुए, सभी चीजों को ध्यान रखते हुए हम ये बोलते हैं कि change in dimension upon original dimension, original के कंपैरिजन में कितना चेंज आया। देखो कई बार बच्चे क्या करते हैं कि इसको समझ, जैसे आपने कहा कि स्ट्रेन, तो वो क्या करते हैं स्ट्रेन समझ लेते हैं चेंज इन लेंथ कितनी है। देखो एक्चुअल में क्या होता है, चेंज इन लेंथ खाली अलग चीज होती है। जैसे मान के चलो मेरे पास ये एक वन मीटर का वायर है, वन मीटर का, अब मैंने इसको स्ट्रेच करा, इसकी लेंथ हो गई वन पॉइंट वन मीटर। मेरे पास एक और वायर है, अब ये वायर है मेरे पास टू मीटर का, अब मैंने इसको स्ट्रेच किया, इसकी लेंथ हो गई कितनी, टू पॉइंट वन मीटर। तो आप क्या देखते हैं, आप ये देखते हैं कि change in length upon original length, क्या देखते हैं, change in length upon original length. तो इसमें चेंज इन लेंथ कितनी हो गई, वन पॉइंट वन मीटर, तो पॉइंट वन, और ओरिजिनल लेंथ कितनी है वन। तो आप क्या देखते हैं कि भाई स्ट्रेन कितनी निकल के आई, पॉइंट वन, यूनिट, यूनिट इसकी कोई नहीं है, मीटर से मीटर कैंसिल हो गया। अब आप यहां पे देखो, यहां पे चेंज इन लेंथ कितनी है, पॉइंट वन, अपॉन ओरिजिनल लेंथ कितनी है, टू, तो यहां पे कितना हो गया, पॉइंट जीरो फाइव। तो आपने क्या देखा कि भाई चेंज इन लेंथ तो दोनों केसेस में सेम है, लेकिन स्ट्रेन क्या निकल के आ रही है, कुछ और निकल के आ रही है। तो strain depends on the value of original length और ओरिजिनल डायमेंशन। क्लियर है? चलिए अब स्ट्रेन भी आपकी तीन टाइप की हो गई। कैसे, लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेन, लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेन तो आपका change in length upon original length cover करेगा। वॉल्यूमेट्रिक, देखो जब अपन किसी बॉडी को खींचते हैं तो ऑब्वियस सी बात है उसकी थिकनेस वगैरह भी चेंज होती है। हाँ, तो हम बोलते हैं कि भाई इसका वॉल्यूम चेंज हुआ है, खींचा हमने उसको खींचा, ठीक, या हमने उसको कंप्रेस करा। खींचना नहीं बोलना चाहिए उस टाइम पे, तो वॉल्यूम आपका सेम रहता है, खींचना नहीं बोलना चाहिए, मैं अपने शब्द वापस लेता हूं। लेकिन जब हम, अ, किसी बॉडी को चारों ओर से दबाते हैं तो उसका वॉल्यूम चेंज होता है कि नहीं होता, उसको हम वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन बोलते हैं। क्लियर है? चलिए, तो यहां पर change in volume upon original volume. Now next है आपके पास शियर स्ट्रेन। क्या? Shear strain. तो शियर स्ट्रेन की कैलकुलेशन क्या होती है? अब यहां पे change in angle upon original angle नहीं होता, लेकिन शियर स्ट्रेन आप समझते हो कि भाई आपने अगर शियर स्ट्रेस लगाई तो बॉडी सीधी थी, अब ये कुछ ऐसे टिल्टेड हो गई, जैसे बॉडी कुछ इस तरीके से थी, आ, ये बॉक्स कुछ इस तरीके से होगा, आपने इस पे यहां पे यहां से फोर्स लगाया तो ये कैसे हो गया, ये कुछ ऐसे हो गया, मतलब ये शियर कर गया। क्या कर गया?
ये शियर कर गया, ये एंगल है थीटा और ये है 90 डिग्री। देखो यहां पर क्या हो रहा है ना, क्योंकि आपने टेंजेंशियल फोर्स लगाया है, ये जो एंगल जो थीटा बताया गया ना, ये theta will be the calculation of shear strain, ठीक ना। तो अभी आप क्या देखते हैं कि ये थीटा और ये 90 डिग्री, तो ये क्या हो गया, ये हो गया बेस, थीटा और 90 डिग्री, ये क्या हो गया बेस, और ये क्या हो गया, ये हो गया परपेंडिकुलर, ये हो गया परपेंडिकुलर। तो आप क्या देखते हैं कि परपेंडिकुलर अपॉन बेस, आप क्या देखते हैं परपेंडिकुलर अपॉन बेस क्या बता रहा है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस बता रहा है टेन थीटा, क्या बता रहा है, टेन थीटा। नाउ तो अगर आपको शियर स्ट्रेन निकालनी है तो आप थीटा निकालें, और थीटा की कैलकुलेशन यहां पर करी जाती है टेन थीटा से। कभी भी टेंजेंशियल फोर्स वगैरह हो तो वहां पर थीटा निकालते हैं तो टेन थीटा निकाला जाता है। अब आप यहां पे देखो परपेंडिकुलर अपॉन बेस निकालना है, तो आप tan theta is equal to क्या रखें, देखिए अगर मेरे पास ये जो लेंथ है, इस लेंथ को मैंने नाम दिया एल, और ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस आई इसको मैंने अगर नाम दे दिया डेल एक्स, क्या नाम दे दिया इसको, डेल एक्स, तो टेन थीटा या शियर स्ट्रेन, टेन थीटा या शियर स्ट्रेन, इसका फॉर्मूला हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस। क्लियर है? इस तरीके से आप शियर स्ट्रेन को कैलकुलेट करते हैं। क्वेश्चन भी करके मैं आपको इसमें बताऊंगा, आपको समझ में आया किस तरह से हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। नाउ अभी हम आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे हुक्स लॉ की। भाई सर ये हुक्स लॉ क्या होता है? तो देखो हुक एक साइंटिस्ट का नाम था। हाँ, अभी क्या हो रहा है कि हुक ने स्ट्रेस और स्ट्रेन के बीच में एक रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करा कि यदि कोई मटेरियल इलास्टिक लिमिट के अंदर अंदर है, देखो क्या होता है, मैंने क्या कहा, दो लिमिट होती है, एक होती है इलास्टिक और एक दो, मतलब दो कंडीशन होती है, एक होती है इलास्टिक और एक होती है प्लास्टिक। अगर आपने क्या किया कि बॉडी रीगेन कर रही है, बॉडी रीगेन कर सकती है, बॉडी अगर रीगेन कर सकती है तो हम इसको बोलेंगे ये इलास्टिक लिमिट में, और बॉडी अगर रीगेन नहीं कर सकती तो हम उसको बोलेंगे प्लास्टिक लिमिट में। हाँ, मतलब बॉडी अब कभी वापस नहीं आएगी तो हम उसको बोलेंगे प्लास्टिक लिमिट में है। तो आप ये देखिए कि हुक ने ये कहा कि within elastic limit, elastic limit में यदि कोई बॉडी है, मतलब फोर्स लगा रही हो और वापस से ये रीगेन कर सकती है इमीडिएटली, तो हम ये बोल सकते हैं कि इलास्टिक लिमिट में स्ट्रेस और स्ट्रेन ये दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। जितना स्ट्रेस लगाओगे उतनी स्ट्रेन होगी, जितना स्ट्रेस उतनी स्ट्रेन, जितना ज्यादा स्ट्रेस उतनी ज्यादा स्ट्रेन, जितनी कम स्ट्रेस उतनी कम स्ट्रेन। अदरवाइज क्या होता है, जैसे ही बॉडी इलास्टिक लिमिट से बाहर निकलेगी वैसे ही हम क्या देखते हैं कि आप भले ही स्ट्रेस कम लगाओ लेकिन स्ट्रेन ज्यादा होगा। हाँ, तो उस तरह की चीजें हमें देखने को मिलती है। तो हुक ने क्या कहा कि यदि बॉडी इलास्टिक लिमिट में है, जिसको हम और डिटेल में समझने वाले हैं अभी कर्व सीखेंगे, तो उस समय स्ट्रेस और स्ट्रेन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती हैं, मतलब stress is directly proportional to strain. क्या? Stress is directly proportional to strain. अब आप जानते हो जब भी ये प्रोपोर्शनलिटी साइन हटेगा तो एक कांस्टेंट आएगा। क्या आएगा? कांस्टेंट। जब भी प्रोपोर्शनलिटी साइन हटेगा तो एक कांस्टेंट आएगा। क्लियर? और अब आप ये देखिए कि कांस्टेंट आया तो हर बार हम कांस्टेंट का कुछ ना कुछ नाम तो रखते ही हैं, इस बार भी हमने कांस्टेंट का नाम रखा। देखिए तो कांस्टेंट का फॉर्मूला क्या बन गया यहां से, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। कांस्टेंट का फॉर्मूला बन गया स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। क्या बना, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। और इस कांस्टेंट को नाम दिया गया मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। क्या नाम दिया गया, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। बेसिकली ये इलास्टिसिटी से रिलेटेड है तो इसको क्या नाम दिया गया, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी या कोएफिशिएंट ऑफ इलास्टिसिटी। हम इस कांस्टेंट को कैपिटल ई से रिप्रेजेंट करते हैं और ये जो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है या कोएफिशिएंट ऑफ इलास्टिसिटी है दो टाइप का होता है। पहली चीज तो आप इसका फॉर्मूला याद रखें कि ये जो constant E is equal to क्या है, stress upon strain, elastic coefficient is equal to क्या है, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। और ये जो कोएफिशिएंट है ये हमारे तीन टाइप का होता है। देखो क्या, यंग्स मॉडुलस तीन टाइप का है। यंग्स मॉडुलस जिसको हम वाई से रिप्रेजेंट करते हैं, बल्क मॉडुलस जिसको हम के से रिप्रेजेंट करते हैं, मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी जिसको हम ईटा या एन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो जब मैं लिखता हूं ना यंग्स मॉडुलस, तो यंग्स मॉडुलस को मैं लिखूंगा Y is equal to stress upon strain. लेकिन यहां पर छोटी सी बात है कि यंग्स मॉडुलस होता है लेंथ के लिए। किसके लिए होता है, यंग्स मॉडुलस होता है, ये लेंथ के लिए होता है, ठीक, ये आपका वॉल्यूम के लिए होता है और ये आपका ये शियर मतलब एंगल के लिए होता है, ये शियर के लिए होता है। क्लियर है ना? तो अभी हम बात करेंगे सबसे पहले यंग्स मॉडुलस की। तो देखिए जरा, आपने समझा मॉडुलस का फॉर्मूला क्या होता है, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। हाँ, तो यंग्स मॉडुलस की जब हम बात करते हैं तो उसका फॉर्मूला होता है longitudinal stress upon longitudinal strain. That means longitudinal का मतलब समझो, आप इसको बोल सकते हो लॉन्गिट्यूडनल, बोल दो, हमें क्या दिक्कत है, है क्या नहीं? आप इस, इस, इस चीज समझिए, लॉन्गिट्यूडनल या लॉन्जिट्यूडनल, तो हम उसको पढ़ते हैं, एक काम करते हैं लॉन्गिट्यूडनल, तो लॉन्ग अलोंग, जब हम कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल इसका मतलब है अलोंगिट्यूडनल है क्या नहीं? देखिए जरा, तो longitudinal means along the length, longitudinal means along the length. तो आप इसको पढ़ेंगे कि जब भी आप फोर्स लगाएं और इसकी लेंथ स्ट्रेच हो, क्या हो, लेंथ बढ़े, ओके, तो आप क्या बोलेंगे, that longitudinal stress upon longitudinal strain is called Young's modulus. जैसे यहां पर स्ट्रेस कुछ भी जनरेट हुई होगी, यूनिट क्या है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, कोई भी वैल्यू, ओके। नाउ इससे क्या हो रहा है कि इसकी जो लेंथ है डेल एल, इसकी टोटल लेंथ मान के चलिए एल है, और यहां पर इसने स्ट्रेच कर दिया तो कितना हुआ, del L, इसमें इंक्रीमेंट हो गया, हो गया कि नहीं हो गया? तो आप यहां पर देखेंगे जो भी हमने स्ट्रेस, जो भी हमने स्ट्रेस इस पे अप्लाई करी है और अपॉन स्ट्रेन निकाल लेंगे डेल एल अपॉन एल से, तो हमें मिल जाएगा यहाँ पे यंग्स मॉडुलस। क्या मिल जाएगा? Young's modulus. और अब आप ये देखते हैं कि यंग्स मॉडुलस जो होता है ये अलग-अलग मटेरियल के लिए अलग-अलग होगा, बिकॉज हम जानते हैं कि यहां पर स्टील को खींचोगे तो कुछ और होगा, रबर को खींचोगे तो कुछ और होगा। तो हमने जो फर्स्ट क्वेश्चन लिखा था उसमें ये तो बात बोली थी कि रबर में देखो, मान के चलो स्ट्रेस, अगर हम बात करें कि आपने स्टील में, क्या स्टील में 100 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर का आपने स्ट्रेस जनरेट करा है, तो स्टील में जो स्ट्रेन होगी वो बहुत कम होगी, बहुत कम होगी। और रबर में 100 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर की स्ट्रेस लगाने से ये जो है ज्यादा होगी। तो अब आप जरा सोचो कि अगर आप कम वैल्यू से डिवाइड करोगे 100 में तो आंसर बड़ा आएगा ना, डेनोमिनेटर छोटा है, डेनोमिनेटर छोटा है तो आंसर बड़ा आएगा। तो स्टील का यंग्स मॉडुलस होता है ज्यादा और रबर का यंग्स मॉडुलस होता है कम। रबर ध्यान रखना है इसको। हाँ, तो ये भी आपको एक रीजन हो जाता है कि steel is more elastic than rubber. Okay, now तो छोटी चीज हमसे रह गई है, जैसे कि मैं आपको बताऊं कि यंग्स मॉडुलस की हम कैलकुलेट कर रहे हैं तो एक छोटी चीज क्या रह गई है, चीज ये रह गई कि हमें यंग्स मॉडुलस का फॉर्मूला भी बनाना है। ठीक, तो हम यहाँ इस पर इसका फॉर्मूला बनाते हैं। फॉर्मूला क्या है भाई, ये देखो जरा, फॉर्मूला है y is equal to longitudinal stress, तो फॉर्मूला हो गया force upon area upon longitudinal strain, ये हो गया डेल एल अपॉन एल। तो आप क्या देखते हैं कि फॉर्मूला जो यंग्स मॉडुलस का बन जाता है that is your force upon area into L upon del L, ये फॉर्मूला हो गया F into L upon A into del L. यहां पर आपको ध्यान रखना है for circular area of cross section, for circular, जैसे ये यहां पर area of cross section circular होता ना, तो आपको ध्यान रखना है for circular area of cross section जो ए, जो ए की वैल्यू हो जाएगी that will be pi r square. तो y is equal to F upon pi r square into L upon del L. आपको यहां पर एक और चीज ध्यान रखनी है, ये जो F है, ये F क्या है, ये फोर्स है, ये वो फोर्स है जो बॉडी पर स्ट्रेस लगा रहा है, ये वो फोर्स है जो बॉडी को स्ट्रेस लगा के तोड़ भी सकता है, बात समझिए, ये ब्रेक भी कर सकता है। तो आपको यहां पर ध्यान देना है कि ये जो फोर्स है ये वो फोर्स है बॉडी पर फोर्स जो है स्ट्रेस लगा रहा है। मान के चलो कि आप क्या करें कि एक आ, एक, एक प्लास्टिक का पाइप है या एक रबर है, एक रबर की रोप है, रस्सी है, अब आप ना उससे लटक गए तो आपके मास के कारण, आपके वेट के कारण, आपके वेट के कारण उस पर स्ट्रेस लग रही है। तो आपका mass into acceleration due to gravity, that means mg, आपका mg will be responsible to create stress in that rope. तो आपको यहां पर ध्यान देनी है कि हम यहां पर कई बार मैनी टाइम्स F को mg भी लिख करके यहां पर फॉर्मूला बना देते हैं। तो अभी हम आ जाते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पर कि क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है। देखिए यहां पर हमें क्वेश्चन क्या मिला, यहां पर हमें क्वेश्चन ये मिल गया कि एक सिलिका ग्लास रॉड है जिसका डायमीटर है वन सेंटीमीटर। तो आप ऐसे मान के चलो कि ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास एक ग्लास रॉड है, इसका डायमीटर कितना है वन सेंटीमीटर, इसकी लेंथ कितनी है टेन सेंटीमीटर। आगे क्या दिया हुआ है, इसका यंग्स मॉडुलस कितना है, तो Young's modulus y is equal to six point five ten to power ten newton per metre square. तो हमने इसको लिख दिया six point five ten to power ten newton per metre square. आगे क्या दिया हुआ है, breaking stress, breaking stress of silica five ten to power seven newton per metre square. Breaking stress क्या है सुनो भाई, ब्रेकिंग स्ट्रेस वो वैल्यू है स्ट्रेस की जहां पर बॉडी टूट जाती है। तो यहां पर आपको निकालना क्या है, estimate the mass that can be hung from it without breaking it. बोला कितना मास आप इस सिलिका रॉड से लटका सकते हैं कि ये जो सिलिका रॉड है वो ब्रेक ना हो जाए। That means stress कौन लगा रहा है, ये मास स्ट्रेस लगा रहा है, ये वेट स्ट्रेस लगा रहा है। तो ये जो mg है that will be your force causing stress. तो आप यहां पे यंग्स मॉडुलस का जो फॉर्मूला बनाएंगे वो ये बनेगा F upon pi r square into L upon del L. यहां पर आप ये देखिए, जरा सोचो, जरा सोचो कि F की जगह तो चलो मैं mg रख देता हूं, F की जगह मैं रख दिया mg upon pi r square. आगे देखो L upon del L। अब जरा देखो क्या इस क्वेश्चन में आपको चेंज इन लेंथ दिया है, क्या आपको दिया है कि अगर मैं इतना फोर्स लगाऊंगा तो 10 सेंटीमीटर से ये 11 सेंटीमीटर या 10.1 सेंटीमीटर ऐसा कुछ हो जाएगा। जरा पढ़ो ध्यान से क्वेश्चन में, ध्यान से पढ़ो, क्वालिटी बढ़ा के पढ़ लो। ऐसा तो कुछ नहीं दिया, तो उसका मतलब है यहां पे डेल एल मिसिंग है और स्ट्रेन की वैल्यू भी नहीं दी, तो मैं एल अपॉन डेल एल से या डेल एल अपॉन एल से स्ट्रेन निकाल लेता। तो यहां पर ऐसा कुछ नहीं दिया गया, तो कैपिटल एम निकालना फिर इस तरह से पॉसिबल नहीं होगा। तो हम क्या करते हैं कि इस क्वेश्चन में आपको कुछ चीज दी हुई है, तो मैं इसको एक बार के लिए हटा दूं क्योंकि ये फॉर्मूला यहां पे नहीं लग सकता। इस क्वेश्चन में दिया हुआ है ब्रेकिंग स्ट्रेस, दिया है breaking stress sigma is equal to कितना है, फोर्स अपॉन, देखो स्ट्रेस चाहे कोई भी हो, चाहे ब्रेकिंग स्ट्रेस हो चाहे नॉर्मल, तो स्ट्रेस का फॉर्मूला होता है फोर्स अपॉन एरिया। हाँ, और एरिया कौन सा, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। तो स्ट्रेस है कौन सी स्ट्रेस, ब्रेकिंग स्ट्रेस। तो ब्रेकिंग स्ट्रेस कितनी दी हुई है, फाइव इंटू टेन पावर seven is equal to force कितना है, तो फोर्स कौन सा फोर्स है, एमजी फोर्स, क्लियर है, एमजी फोर्स। नाउ और आगे क्या दिया हुआ है, डेंसिटी वेंसिटी दी या नहीं दी, यहाँ पे तो मास पूछ रहा है, इसमें लार्ज मास ये निकाल लेंगे। तो एमजी फोर्स है ना, एमजी अपॉन एरिया की जगह हम लिखेंगे पाई आर स्क्वायर। तो आर कितना है, आर है आपके पास डायमीटर है वन सेंटीमीटर, तो रेडियस हो जाएगी पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, तो रेडियस हो जाएगी point five into ten to the power minus two, और सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर लिया अपन ने, तो अपन इसको लिखेंगे point five into ten to the power minus two का स्क्वायर। तो यहां पर आप एक और चीज देख सकते हैं कि इस जी की जगह मैं लिख सकता हूं एम इंटू टेन, तो यहां पर ये बचेगा आपके पास five into ten to the power six, क्योंकि ये सेवन से ये कैंसिल होगा, इंटू में क्या आ जाएगा, पाई आ जाएगा, इंटू में पॉइंट फाइव का स्क्वायर तो पॉइंट टू फाइव हो गया, इंटू में ten to the power minus four हो जाएगा, इज इक्वल टू में आ जाएगा कैपिटल एम। तो आपको क्या करना है, five into twenty, one twenty five, तो कितना हो जाएगा ये one twenty five, one twenty five का इंटू करना है थ्री पॉइंट वन फोर सिक्स से, तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं फाइव, अच्छा इंटू पाई, तो three point one four six into five, तो ये हो जाएगा थर्टी ट्वेंटी थ्री सेवन और फाइव थ्री फिफ्टीन, तो फिफ्टीन पॉइंट सेवन थ्री जीरो आ गया, फिफ्टीन पॉइंट सेवन थ्री सही किया है कि नहीं किया, हाँ फिफ्टीन पॉइंट सेवन थ्री जीरो आ गया। और आप पॉइंट टू फाइव का इंटू और कर दें तो fifteen point seven three into point two five, तो अगर मैं इसको इंटू कर रहा हूं तो ये आपका पच्चीस तो पचहत्तर तीन लीजिए भैया, तो ये आपके पास three hundred ninety three point two five आ गया। कितना आ गया, three hundred ninety three point two five. Clear, into कर लो, आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। देखो जरा three hundred ninety three point two five, हाँ नाउ तो आपके पास जो मास आ गया ये आ गया थ्री हंड्रेड, इसका हम्म एक मिनट थोड़ा सा और चेक कर लूं, एक मिनट, ठीक है, दो ये और दो ये, three point nine three, three point nine three जा रहा था ये, थ्री पॉइंट नाइन थ्री two into ten to power six और ten to power minus four, ten to power two हो गया ये, इज इक्वल टू में आया एम। तो उसके बाद फाइनली क्या बचेगा, दो जीरो को इंटू हो जाएगा three hundred ninety three point two. तो मास कितना निकल के आ गया, M is equal to three hundred ninety three point two K G. भाई बहुत ज्यादा मास इस पे जब लटका दिया जाएगा तो ये बॉडी जो है सिलिका रॉड टूट जाएगी। इस तरह से आप क्वेश्चन कर सकते हैं। मतलब इस क्वेश्चन में आपको बहुत सारी वैल्यूज दी तो गई थी, बट हुआ क्या कि यहां पर उनका यूज नहीं आया। और कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चन पूछ लेता तो फिर हम उसको कर लेते फिर सॉल्व आगे। तो एम निकाल लिया। अब आपको जो है जैसे आपसे पूछ ले जाए एक्सटेंशन पूछ ले, क्या पूछ ले एक्सटेंशन किसी वैल्यू पे, तो हम डेल एल की वैल्यू निकाल लेंगे, जैसे कि यहाँ पर इस क्वेश्चन में दिया जा रहा है। इसमें क्या दिया हुआ है इसको बढ़िया से समझेंगे अपन। और इसके बाद देखो क्वेश्चन तो मैं बहुत सारे करा सकता हूँ आपको, लेकिन काफी सारे क्वेश्चंस नहीं कराऊंगा मैं। क्वेश्चंस के लिए हम सेपरेट वीडियो उस बार जरूर से करेंगे, तो आप बस मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना कि सर, अ, न्यूमेरिकल के लिए भी वीडियो बनाओ, तो मैं जरूर से आपके लिए, अ, न्यूमेरिकल के लिए वीडियो बनाऊंगा। लेकिन आपको इसके लिए ना कमेंट जरूर करना पड़ेगा गाइस। हाँ देखिए, तो सबसे पहले हमें क्वेश्चन एक मिल रहा है और इस क्वेश्चन में क्या दिया है कि एक रबर स्ट्रिंग है, एक रबर की एक रस्सी है। अब आप समझ लो कि भाई रबर की रस्सी है तो स्ट्रेचेबल होगी, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। ये suspended from a rigid support, भाई एक रिजिड सपोर्ट है, आ, तो हम ऐसा बोल सकते हैं भाई ये हमारे पास एक सपोर्ट है, ये रिजिड सपोर्ट है। और रिजिड सपोर्ट से क्या हो रहा है कि यहां पर इस रस्सी को सस्पेंड करा गया है और इस रस्सी की जो लेंथ है ये दी हुई है कितनी, 10 मीटर। कितनी है, 10 मीटर। अब 10 मीटर लेंथ समझते हो बहुत होती है, करीब आपके पास 33 फीट, 33 फीट होती है करीब। इसका मतलब आप मान के चलो कि, आ, 3 मंजिल से भी ज्यादा। तो अगर इतनी लंबी कोई रस्सी है 3 मंजिल से ज्यादा, अगर आप उसको लटकाओगे तो आप क्या देखोगे, वो खुद के ही वेट के कारण स्ट्रेच होगी, खुद के ही वेट के कारण स्ट्रेच होगी, होगी कि नहीं होगी, क्योंकि बहुत भारी हो जाती है 3 मंजिल मोटी रस्सी, 3 मंजिल, अ, लंबी रस्सी है कि नहीं। तो आप यहां पर क्या देखते हैं कि रबर स्ट्रिंग है जिसकी लेंथ है 10 मीटर लॉन्ग और इसको सस्पेंड करा गया है एक रिजिड सपोर्ट से, एक एंड से। Calculate the extension in string, string में कितना एक्सटेंशन हो जाएगा, कितनी चेंज इन लेंथ हो जाएगी, तो हमें डेल एल यहां पर कैलकुलेट करना है। Due to its own weight, खुद के ही वेट के कारण। The density of rubber is 1.5 into ten to the power 3, density भी दी हुई है, तो डेंसिटी ये हो गया आपके पास, ये हो गई लेंथ, डेंसिटी दी हुई है कितनी, तो यहां पर रो हम लिखेंगे 1.5 into ten to the power 3 और हम ये अज्यूम करेंगे कि ये जो वैल्यू है ये आपकी एसआई यूनिट मतलब केजी पर मीटर क्यूब में है ना। तो ये कितना है, one point five ten to power three KG per metre cube. Now Young's modulus दिया हुआ है, y की value five into ten to the power six newton per metre square, और स्मॉल जी की वैल्यू भी उन्होंने क्या दी दी कि भाई टेन ले लेना आप, टेन न्यूटन पर केजी या फिर मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये आपको टेन ले लेनी है। नाउ अभी क्या करना है कि हमें यहां पर निकालना है कैलकुलेट द एक्सटेंशन, हमें निकालना है डेल एल। तो हम क्या करेंगे, हम सिंपल सा फॉर्मूला लगाएंगे। अभी डेल एल निकालना है, निकाल लेते हैं। यहां पर समझो, देखो सिंपल क्वेश्चन लेकिन कॉन्सेप्ट इसके अंदर बढ़िया है। देखो तो मैं क्या करूंगा, यंग्स मॉडुलस का फॉर्मूला लगाऊंगा। यंग्स मॉडुलस का फॉर्मूला होता है longitudinal stress upon longitudinal strain. Sir क्या हम ऐसा नहीं कर सकते कि y is equal to direct लगा दें कि F के जगह चलो मैं mg रख लेता हूं, क्योंकि खुद के ही वेट के कारण हो तो इसमें स्ट्रेस जो, जो स्ट्रेन हो रही है, अपॉन में पाई आर स्क्वायर लगा देता हूं into L upon del L लगा देता हूं। सर क्या हम ऐसा नहीं कर सकते? तो आंसर हम ऐसा कर सकते हैं, लेकिन इस बार हमारी ये गड़बड़ हो जाएगी। क्यों गड़बड़ हो जाएगी? क्योंकि आप ये देखो कि इस पूरी लेंथ का वेट हमें देखना है, पूरी लेंथ का वेट हमें देखना है, तो वो चीज तो इसके लिए आपको जब हम ये मास जो लिखेंगे ना, जैसे मास का फॉर्मूला, तो मास तो यहाँ पे नहीं दिया, तो हम क्या करेंगे, मास का फॉर्मूला लगाएंगे। मास का फॉर्मूला क्या है? मास का फॉर्मूला होता है वॉल्यूम इनटू डेंसिटी। वॉल्यूम को हम लिखेंगे एरिया इनटू लेंथ, तो लेंथ मुझे पता है, एरिया मुझे नहीं पता है कि नहीं। तो आप यहां पर क्या करेंगे कि लेंथ जो है आ, ये तो पता है ना टेन मीटर है, बट एरिया मुझे नहीं पता, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, नीचे वाले एरिया से ऊपर वाला एरिया कट भी जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। अभी होता क्या है कि जब मैं मास की बात कर रहा हूं तो मुझे इस फॉर्मूले में लेंथ लेना पड़ेगा, क्योंकि वॉल्यूम को मैं ओपन करूंगा एरिया इंटू लेंथ से। तो जब मैं मास की बात कर रहा हूं तो वो पूरे लेंथ में ये मास डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो जब मैं मास कैलकुलेट करूंगा तो मुझे पूरी लेंथ लेनी पड़ेगी। लेकिन जब मैं एक्सटेंशन निकालूंगा, जब मैं स्ट्रेन की बात करूंगा, तो उस केस में मुझे पूरी लेंथ नहीं चाहिए, क्योंकि आप ये समझिए कि जो वेट जो लगेगा ना, हमेशा जो वेट एक्ट करता है that is from centre of mass. हमेशा कोई भी बॉडी जो एक्सटेंड करेगी that will be from centre of mass. तो हमें जब जो हम बात करेंगे तो भाई हमेशा हमें कितनी लेंथ लेनी पड़ेगी, एल बाय टू। तो जब मैं एक्सटेंशन की बात करूंगा, एक्सटेंशन कहां से होगा, एक्सटेंशन ऊपर से नहीं होगा, सेंटर ऑफ मास से होगा। तो जब मैं एक्सटेंशन की बात करूंगा तो मुझे जो डेल एल है ये निकालूंगा तो क्या कंसीडर करनी पड़ेगी, तो मुझे कंसीडर करनी है लेंथ उस समय एल बाय टू, मतलब फाइव मीटर। क्या कंसीडर करनी है, फाइव मीटर। तो पहले मैं निकाल लेता हूं यंग्स मॉडुलस, तो sorry longitudinal stress upon longitudinal strain. तो यहां पर मैं निकालूंगा लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेस, फॉर्मूला होता है फोर्स अपॉन एरिया। फोर्स कितना है, mass into G upon area. Mass है वॉल्यूम, तो वॉल्यूम को मैं लिख सकता हूं ए इंटू एल, और एल कितना है 10, लेंथ कितनी है 10। जी की जगह मैं लिख दिया, जी की जगह मैं लिख दिया 10, एरिया की जगह मैंने लिख दिया एरिया, तो एरिया से एरिया कैंसिल, तो ये कितना आ गया, अच्छा एक मिनट, एक मिनट, मास को वेट, तो मास को मैंने लिख दिया यहाँ पे वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, तो वॉल्यूम हो गया ए इंटू एल और डेंसिटी हो गया रो, और जी की जगह पे मैं लिख दिया जी अपॉन ए की जगह लिख दिया ए, तो ए से ए कैंसिल, तो लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेस कितना हो गया, sigma is equal to L के प्लेस पर 10, रो के प्लेस पर 1.5 10 टू the power 3, जी के प्लेस पर 10, अपॉन में कुछ नहीं है, तो सिग्मा इज इक्वल टू जो निकल के आया हमारे पास ये हो गया, ये 1 और 3 4 और 5, तो 1.5 point five into ten to the power five zero. Okay, तो ये हो गया न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में। ये तो हो गया लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेस। अब मुझे निकालना है लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेन निकालना है, तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, strain is equal to longitudinal, longitudinal strain is equal to del L upon L होता है। तो यहां पर मैं क्या करूंगा, तो मैं लिखूंगा here extension will be due to half length. Extension कितने लेंथ के कारण होगा, हाफ लेंथ, क्योंकि हाफ लेंथ से ही क्या कर रही है, centre of mass, due to half length, because centre of mass is acting on half length. Clear है? तो यहां पर जो मैं एल कंसीडर करूंगा लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेन में, ये एल कितना हो जाएगा, डेल एल अपॉन 5। तो इस चीज को आप ध्यान रखेंगे, उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है। तो बस ये इसमें समझने वाली चीज थी, ये कॉन्सेप्ट था। अगर आप डेल एल अपॉन एल ले लोगे मतलब 10, तो वहां पे तो गड़बड़ हो ही गई। तो आप निकालेंगे यंग्स मॉडुलस, तो ये हो जाएगा आपका longitudinal strain, sorry longitudinal stress. Longitudinal stress कितनी है, 1.5 टेन टू पावर 5, तो 1.5 ten to power 5 upon longitudinal strain, तो स्ट्रेन क्या है, डेल एल अपॉन एल, तो del L upon L, L पहुंचेगा, sorry del L upon 5, 5 पहुंचेगा ऊपर, तो del L, del L को वहां पहुंचाया, यंग्स मॉडुलस नीचे आया तो 1.5 ten to power 5 into 5 upon del L की डेल एल निकालना है, एक्सटेंशन वाई आ गया नीचे, तो वाई कितना दिया है 5 टेन टू पावर 6, रबर के लिए इतना दिया हुआ है। तो यहां से अगर हम कैलकुलेशन करेंगे तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा, 5 से तो कैंसिल हो जाएगा, 5 टेन टू पावर ये कितना बचा है 5 और टेन टू पावर ये 6, तो ये बचेगा 10। तो del L is equal to हो गया 1.5 अपॉन 10, तो del L is equal to हो गया 0.15 और ये मीटर में आ जाएगा, चेंज इन लेंथ है। तो आप इस तरीके से इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। समझ में आ गई? तो अगर 10 मीटर की है तो खुद के ही वेट के कारण 0.15 इसमें एक्सटेंशन हो जाएगा। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। इस तरह से आप बहुत सारे क्वेश्चन कर सकते हैं, बस छोटी छोटी चीजों का ध्यान देना है। अगर आप चाहेंगे तो मैंने आपको बताया सैंपल पेपर का, तो एडुकार्ट का सैंपल पेपर आप ट्राई कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ जाते हैं और नेक्स्ट हमारे पास बल्क मॉडुलस। तो अभी तक हमने पढ़ा था यंग्स मॉडुलस और अब हम पढ़ने वाले हैं बल्क मॉडुलस। तो देखिए जरा, बल्क मॉडुलस के क्वेश्चन भी ऐसे होने, कॉन्सेप्ट सेम है, बस थोड़ी सी प्रैक्टिस आपको लगेगी बढ़िया से। हम न्यूमेरिकल के लिए सेपरेट वीडियो करेंगे, जरूर करेंगे, कमेंट सेक्शन में आपको लिखना पड़ेगा उसके लिए, ठीक। चलिए, तो बल्क मॉडुलस क्या होता है? बल्क मॉडुलस देखो, बल्क मॉडुलस होता है वॉल्यूम के लिए। अब वॉल्यूम का एक साइड से तो दबा के तो वॉल्यूम नहीं जो चेंज करा जा सकता, तो वॉल्यूम कैसे चेंज कर, करते हैं? जब नॉर्मल स्ट्रेस लगे, हर साइड से स्ट्रेस लगे। नॉर्मल स्ट्रेस आप ये ऐसे मान के चलिए कि आ, ये देखो इस तरह से लग रही है, इस पर प्रेशर लगा रहा है, समझे ना? तो आप क्या देखेंगे कि जो नॉर्मल स्ट्रेस को आप प्रेशर भी कहते हैं, हाँ इसको ध्यान रखिएगा। तो जैसे मान के चलो ये ब्लॉक है वी, अब आपने इसको चारों साइड से दबाया तो अभी क्या होगा, ये छोटा सा ब्लॉक बन गया। तो इसका मतलब है इसका जो वॉल्यूम है ये चेंज हुआ, लेकिन क्या वॉल्यूम डिक्रीज हुआ? क्या वो वॉल्यूम डिक्रीज, स्ट्रेस लगाने पे वॉल्यूम डिक्रीज हुआ। तो नॉर्मल स्ट्रेस को हमने नाम दिया फोर्स अपॉन एरिया, और वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन क्या हुआ, स्ट्रेन। तो आप ये देखो कि स्ट्रेन इस बार हो क्या रहा है, इस बार हो र-, ये रहा है del V upon V, change in volume upon initial volume. तो आप क्या देखेंगे कि ये जो चीज है ना, ये आपको नेगेटिव देखने को मिलेगी। क्या मिलेगी? नेगेटिव। नेगेटिव ये आपको बता रहा है कि वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है। नेगेटिव क्या बता रहा है? वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है। तो यहां से जो के है वो आपको मिल जाएगा force upon area into V upon del V, और ये माइनस का एफ है, और यहां पर आपको ये मिल गया K is equal to minus F by A into V upon del V. तो ये चलेगा, आप इसको ध्यान रखिए, normal stress upon volumetric strain.
क्लियर है? नाउ आगे बढ़ जाते हैं और इसके बाद कंप्रेसिबिलिटी। देखो स्ट्रेन कोई भी हो, स्ट्रेन कोई भी हो, इसमें आ, आपको कोई, आपकी कोई यूनिट नहीं होती है, लेकिन यहां पर यूनिट आ जाती है ये, क्योंकि ये तो बल्क मॉडुलस है ना, तो बल्क मॉडुलस हो चाहे आपका यंग्स मॉडुलस, यूनिट रहेगी वही न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, क्योंकि जो स्ट्रेन है उसकी कोई यूनिट नहीं होती। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और कंप्रेसिबिलिटी। तो कंप्रेसिबिलिटी क्या होता है? The reciprocal of bulk modulus is called compressibility. तो कंप्रेसिबिलिटी निकालनी है तो आप के को कैलकुलेट करो और उस आ, के की वैल्यू से वन में डिवाइड कर दो तो कंप्रेसिबिलिटी आपको मिल जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट होता है modulus of rigidity. Modulus of rigidity, modulus of rigidity कैसे निकालते हैं? इसको हम बोलते हैं shear stress upon shear strain. Shear stress क्या होता है? फिर से F upon A, F upon A. Shear stress भी क्या है? फोर्स अपॉन एरिया। और उसके बाद शियर स्ट्रेन क्या हो जाता है? तो शियर स्ट्रेन तो हमने कैलकुलेट करा हुआ था, शियर स्ट्रेस हमने कैलकुलेट करा था टेन थीटा, और टेन थीटा की वैल्यू क्या आ रही थी? तो eta is equal to F upon A, और टेन थीटा यहां पे जा रहा था del x upon L, perpendicular upon base, ऐसा था। तो आपने क्या देखा यहाँ पे कि eta is equal to F upon A into L upon del x, into L upon del x. बताइए जरा, ये क्लियर है? तो इस तरह से आप शियर स्ट्रेस या शियर स्ट्रेन निकालते हैं। यहाँ पे डेल एक्स ये है और एल ये वाली वैल्यू को हम बोलते हैं। तो बताइए, तो ये shear strain, sorry modulus of rigidity calculate calculate इस तरीके से हो सकता है। तो अभी हम पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर का एक सबसे important topic, that is stress strain curve for metallic wire. और इसमें भी हम ले लेंगे डक्टाइल मेटल। डक्टाइल मेटल वो होता है जो, या मेटल तो ऑब्वियस सी बात है डक्टाइल ही होते हैं, तो डक्टाइल मटेरियल वो होता है जिसको हम खींच के वायर के फॉर्म में बना सकते हैं, तो हम मेटेलिक वायर हमने इसको सिंपली बोल दिया है। तो देखो, जब भी हम किसी वायर को स्ट्रेच करेंगे, मतलब उस पर स्ट्रेस लगाएंगे, कंप्रेस भी कर सकते हैं, तो क्या होता है कि भाई उस वायर में स्ट्रेन आती है, स्ट्रेस लगाने पे स्ट्रेन आती है। तो हमें यह समझना है कितनी स्ट्रेस लगाएंगे, तो कब कब कितनी कितनी स्ट्रेन होगी, that means stress और स्ट्रेन का क्या बिहेवियर होने वाला है एक मेटेलिक वायर के लिए। क्लियर है? या फिर मैं कहूं डक्टाइल मटेरियल के लिए। तो इसके लिए हमें दो एक्सेस बनानी होंगी, एक एक्सेस पे हम लिखेंगे स्ट्रेस को और दूसरे एक्सेस पे हम लिखेंगे स्ट्रेन को। ओके, सो ये हमारे पास एक एक्सेस है जिस पे हमने लिखा, एक साइड लिखा स्ट्रेस और दूसरी साइड हमने लिखा स्ट्रेन। नाउ अभी देखिए, कभी अगर मेरे पास एक वायर है, मैं मैं ये अज्यूम कर लेता हूं कि मैं इसको स्ट्रेच कर रहा हूं, खींच रहा हूं, और खींच रहा हूं तो ऑब्वियस सी बात है मैं स्ट्रेस यहां पर लगा रहा हूं। तो अभी क्या होता है कि जैसे मान के चलिए कि मैंने अगर स्ट्रेस अप्लाई करी है, तो जैसे मान के चलो ये वायर है मेरे पास, अब मैं इसको इतना खींचा, तो अभी क्या हो रहा है कि यहां तक खींचने के बाद जब मैं इसको छोड़ रहा हूं ना, तो ये वापस से खुद के साइज को अचीव कर ला, कर, कर ले रहा है और वापस से जो उसका ओरिजिनल साइज था वहां तक पहुंच गया। फिर खींचा यहीं तक और छोड़ दिया तो ओरिजिनल साइज तक ये पहुंच गया। फिर खींचा, छोड़ दिया तो वापस इसने अपने ओरिजिनल साइज को अचीव कर लिया, रीगेन कर लिया। तो हमने क्या देखा कि स्टार्टिंग में जब हम किसी मटेरियल को स्ट्रेस अप्लाई करते हैं, उस पर स्ट्रेस लगाते हैं, तो इनिशियली एक पर्टिकुलर पॉइंट तक, इनिशियली एक पर्टिकुलर पॉइंट तक वो जो मटेरियल है ना उसमें स्ट्रेस और स्ट्रेन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती हैं। जितना स्ट्रेस उतनी स्ट्रेन, जितना स्ट्रेस उतनी स्ट्रेन। और जब मैं इसको रिलीज कर दूंगा तो वापस से अपने ओरिजिनल साइज पर ये आ जाएगी बॉडी। क्लियर नाउ? तो ये पॉइंट ए हो गया। तो ये जो ए पॉइंट है इसको मैं बोल सकता हूं ओ से लेके ए तक ये क्या है, ये है इलास्टिक लिमिट, सॉरी ये प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट। क्या है, जो ओ पॉइंट है, सॉरी ए पॉइंट जो है ये है प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट, प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट मतलब जो जो ए पॉइंट पर जो स्ट्रेस की वैल्यू होगी ना, इसको हम बोलते हैं प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट। मतलब इतनी स्ट्रेस लगाओगे तो इतनी स्ट्रेस की वैल्यू तक यहां पर स्ट्रेस और स्ट्रेन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी। अभी क्या हुआ कि हमने इस मटेरियल, ये जो वायर था, हमने इसको इस वैल्यू से और ज्यादा स्ट्रेस लगाई, मतलब और खींचा, तो हमने क्या देखा कि इस बार जो कर्व है ये कुछ इस तरीके का हो गया। दैट मींस बी पॉइंट तक हम पहुंच गए। तो अभी बी पॉइंट एक ऐसा पॉइंट है कि यहां पर क्या हो रहा है कि इतनी स्ट्रेस लगाने पर अगर मैं इस मटेरियल को छोड़ रहा हूं तो ये मटेरियल वापस से अपने ओरिजिनल साइज पर आ जा रहा है। ए पर छोड़ रहा हूं फिर भी ओरिजिनल साइज को अचीव कर लिया इसने, बी पर ए से लेकर बी तक स्ट्रेच किया मैंने इसको और बी पे मैंने इसको रिलीज किया, मतलब बी पॉइंट इतना खींचने के बाद अब मैं इसको और नहीं खींच रहा हूं, छोड़ दिया, तो ये वापस अपने ओरिजिनल साइज पर आ जा रहा है। लेकिन हो क्या रहा है कि बी पॉइंट तक छोड़ने पे, तो मतलब बी पॉइंट को मैं नाम दे दिया, इसको मैं नाम दिया इलास्टिक लिमिट। क्या? इलास्टिक लिमिट, इलास्टिक लिमिट, या इसी को मैं बोलता हूं यील्ड लिमिट। मतलब ये एक ऐसा पॉइंट है कि अगर मैंने यहां तक स्ट्रेस को रखा तो ये अपने ओरिजिनल साइज को रीगेन कर लेगा, मतलब ये अभी इलास्टिक लिमिट में है, इलास्टिक लिमिट में है। लेकिन क्या हो रहा है कि इस लिमिट में ए से लेके बी तक एक ऐसा ऐसा कर्व है कि जहां पर हुक्स लॉ ओबे नहीं हो रहा है। यहां पर क्या नहीं हो रहा है, ये यहां पर इस रीजन में हुक्स लॉ ओबे नहीं हो रहा। ठीक, चलिए, तो हमने क्या किया, मतलब यहां पर स्ट्रेस स्ट्रेन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं है, थोड़ा सा इसमें अंतर आ रहा है। जैसे यहां पर मैंने देखा कि स्ट्रेस तो मैंने कम लगाई लेकिन स्ट्रेन ज्यादा हो गया। क्लियर नाउ, हल्का सा है। इसके बाद क्या होता है कि बी पॉइंट से ज्यादा मैंने और स्ट्रेस लगाने की कोशिश की, तो अब क्या हो रहा है कि अब मैं स्ट्रेस कम लगाऊंगा, अब मैं स्ट्रेस कम लगाऊंगा लेकिन स्ट्रेन ज्यादा हो रहा है। स्ट्रेस कम लगाए लेकिन स्ट्रेन ज्यादा। बी पॉइंट से हम आगे पहुंचे और हम पहुंच गए सी पॉइंट पे। कहां पहुंच गए?
सी पॉइंट पे। तो अब मैं पहुंच गया सी पॉइंट पे। अभी सी पॉइंट एक ऐसा पॉइंट है कि जहां पर आप ये देख रहे हो कि स्ट्रेस, मैंने थोड़ा सा मैं ऊपर उठा लेकिन आगे ज्यादा बढ़ गया, तो बी पॉइंट से ज्यादा, मतलब इलास्टिक लिमिट से ज्यादा अगर मैं स्ट्रेस लगाता हूं तो मैं देखता हूं कि थोड़ी सी स्ट्रेस लगा रहा हूं और स्ट्रेन ज्यादा हो रही है। थोड़ी सी स्ट्रेस कभी नहीं होता कि पहले अगर मैं स्प्रिंग को खींच रहा हूं तो पहले तो मुझे ज्यादा ताकत लगानी पड़ती है, लेकिन एक लिमिट के बाद ताकत कम लगाता हूं लेकिन स्प्रिंग या वायर ज्यादा खींचता है। च्युइंगम को भी ऐसी करते हैं, है क्या नहीं? तो आप ये देखते हैं कि स्टार्टिंग में तो उसको टाइट खींच रही है, उसके बाद ये आराम से खींचती है। तो आपको बस वही चीज समझनी है कि बी पॉइंट से आगे अगर मैं जाता हूं, इलास्टिक लिमिट से आगे जाता हूं, तो स्ट्रेस कम लगाऊंगा और स्ट्रेन ज्यादा होगी। लेकिन सी पॉइंट एक ऐसा पॉइंट है कि यदि मैं यहां पर बॉडी को रिलीज कर देता हूं, इस पॉइंट से ज्यादा और स्ट्रेस नहीं बढ़ाता, तो क्या होता है कि बॉडी अभी भी खुद को, ये इसके अंदर कैपेबिलिटी होती है कि अभी भी ये अपने अपने साइज को अचीव कर सकती है, अभी भी ये इसके अंदर इलास्टिसिटी बाकी है, अभी भी अपने ओरिजिनल साइज को ये अचीव करने की कोशिश करती है, लेकिन अब इसके अंदर वो जो उसका ओरिजिनल साइज है, साइज था, इसको पूरी तरह से अचीव नहीं कर पाती। अब इसके अंदर कुछ ना कुछ रेसिडुअल प्लास्टिसिटी आ जाती है, मतलब कुछ ना, तो मैं इसको बोलता हूं कि ये क्या है भाई, ये जो ये ओ से लेके ओ डैश तक का जो रीजन हो गया, इसको मैंने नाम दिया परमानेंट सेट, मतलब इसके अंदर कुछ परमानेंट डिफॉर्मेशन आ चुकी है, भले ही वो एक परसेंट ही क्यों ना हो। क्लियर नाउ? तो सी से ये रीगेन करने की थोड़ी बहुत कैपेसिटी रखता है। ये बी के बाद जो रीजन है वो हल्का सा पार्शियली प्लास्टिक बनने लगता है, मतलब थोड़ा बहुत परमानेंट डिफॉर्मेशन इसके अंदर आने लगता है। अब अब आपने क्या किया, सी पॉइंट से ज्यादा आप आपने अगर प्लास्ट अगर आपने सी पॉइंट से ज्यादा क्या करा, सी पॉइंट से ज्यादा अगर आपने स्ट्रेस बढ़ाई, तो अब क्या होगा, आप थोड़ी सी स्ट्रेस बढ़ाओगे स्ट्रेन बहुत बढ़ेगा। स्ट्रेस थोड़ी सी थोड़ी सी और स्ट्रेन बहुत ज्यादा, स्ट्रेस थोड़ी सी और स्ट्रेन बहुत ज्यादा। तो सी पॉइंट के बाद जो रीजन है ये कंप्लीटली प्लास्टिक होने लग जाता है। Beyond C, beyond C more, या आप इसको पूरा लिखेंगे beyond C stress is less, या ऐसे लिखूंगा for very less stress, for very less stress there is large strain, बहुत लार्ज स्ट्रेन आपको यहां पर देखने को मिलता है। अब आप पहुंचते हैं धीरे धीरे डी पॉइंट पे। डी पॉइंट एक ऐसा पॉइंट है जो कि प्लास्टिक रीजन में ही है, और डी पॉइंट पे आप क्या देखते हैं कि भाई स्ट्रेस हो गई मैक्सिमम, और इस मैक्सिमम स्ट्रेस तक ही कोई बॉडी टिकी रह सकती है। उसके बाद क्या होता है ना कि अगर आप इस बॉडी को छोड़ भी दें तो बॉडी अपने आप फैलने लग जाती है।
अगर आप बॉडी को छोड़ भी तो बॉडी अपने आप फैलने लग जाती है, मतलब आप स्ट्रेस को कम भी करेंगे फिर भी बॉडी अपने आप, कई बार क्या होता है, सोचो जरा च्युइंगम को ध्यान कर लो कि आपने क्या किया कि पहले ताकत लगाई, देर में खींची, टाइट खींची, उसके बाद आपने जो है स्ट्रेस लगाना कम भी कर दिया तो वो अपने आप खींचती रहती है, खींचती रहती है और उसके बाद बीच में आके टूट जाएगी। तो फाइनली आपको यहां पे मिल जाएगा एक ब्रेकिंग पॉइंट। तो ई क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा यहाँ पे ब्रेकिंग पॉइंट। क्लियर है? तो इस तरह का ये कर्व आपको यहां पर देखने को मिलता है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये होता है स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व। याद रखिए, आपको समझना है कि जो ब्रिटल मटेरियल होते हैं, कड़क ब्रिटल, जैसे कि ग्लास, अब ग्लास में क्या होता है ना कि ए और बी पॉइंट तक तो ठीक है, बी पॉइंट तक ठीक है, जैसे ग्लास को भी आप थोड़ा दबाओगे तो वो खुद मतलब एक बार में नहीं टूट जाता, अगर आप धीमे धीमे करके दबाओ तो वो, वो भी दबेगा और छोड़ दोगे तो वापस से रीगेन करेगा। लेकिन क्या होता है कि ग्लास में ये प्लास्टिक रीजन नहीं होता, प्लास्टिक रीजन बहुत ज्यादा छोटा होता है, तो ब्रेकिंग पॉइंट और पॉइंट बी ये दोनों बहुत क्लोज होते हैं, समझे? यही जो हमने बना दिया है अभी। तो अगर हम ब्रिटल मटेरियल के लिए बात करेंगे तो ब्रिटल मटेरियल के लिए स्ट्रेस और स्ट्रेन कर्व अगर आप बनाते हैं, स्ट्रेस और ये हो गया स्ट्रेन, तो अगर ब्रिटल मटेरियल है तो ये स्टार्टिंग में ऐसा जाएगा और उसके बाद यहां पर ही आपको, मतलब अगर ये ए है ये बी है, तो यहीं पर आपको क्या मिल जाएगा, एक ब्रेकिंग पॉइंट मिल जाएगा। तो आप इसको सिर्फ इतना ही बना देते हैं, ये क्या है, यही आपका ब्रिटल मटेरियल के लिए हो गया। तो अब जैसे मान के चलो आपने दो ग्राफ बनाए और एक ग्राफ में क्या हो रहा है, ये ऐसे टेल ज्यादा बढ़ रही है, तो समझ लेना, और एक ग्राफ में सिर्फ ये टेल छोटी है, तो याद रखना जिसकी टेल छोटी ये बी पॉइंट के बाद, वो उसका प्लास्टिक रीजन उतना ही छोटा है, वो जल्दी टूट जाएगा। क्लियर है? तो जिसकी टेल छोटी ना वो ज्यादा ब्रिटल है, वो कम इलास्टिक है, समझे? ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ेंगे, इलास्टोमर। इलास्टोमर होते हैं जैसे कि रबर, जैसे कि रबर। अब इलास्टोमर में क्या होता है कि आपको इस तरह का स्ट्रेस और स्ट्रेन, मतलब कोई भी हुक्स लॉ वाला रीजन देखने को नहीं मिलता। इलास्टोमर होते हैं जैसे रबर, आपको आप ये देखोगे थोड़ी बहुत स्ट्रेस और बहुत ज्यादा स्ट्रेन आपको इसमें देखने को मिलती है। मतलब आपको इसमें कोई भी रीजन ऐसा नहीं मिलेगा जिसके अंदर आपको स्ट्रेस और स्ट्रेन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मिले, तो ये कर्व आपका बन जाएगा। नाउ आगे बढ़ेंगे, इलास्टिक लिमिट क्या होता है इसको हमने समझ ही लिया, the maximum stress. Elastic limit अभी हमने क्या समझा, maximum stress within which a body regains its original shape and size after removal of force is called elastic limit. भाई इस पॉइंट तक अगर आपने फोर्स को हटा दिया, इलास्टिक लिमिट स्ट्रेस की वो वैल्यू होती है जो कि जिसके बाद बॉडी रीगेन नहीं करेगी अपने ओरिजिनल साइज को। लेकिन अगर आप इलास्टिक लिमिट के अंदर अंदर हैं, उस स्ट्रेस की वैल्यू के अंदर अंदर है, तो अपने साइज को वो दोबारा से अचीव कर सकती है। After this body undergoes permanent deformation, और इसके बाद बॉडी में कुछ ना कुछ परमानेंट डिफॉर्मेशन आना स्टार्ट हो जाते हैं। आगे बढ़ेंगे, इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट क्या होता है। इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट का मतलब आप ऐसा मान के चलिए कि आपने जो है ना एक रबर को दबा दिया, एक रबर को ऐसे आपने इस पे लोड लगाया और दबा दिया और ये दब के कुछ ऐसा ऐसा हो गया। अभी क्या हो रहा है कि जैसे आपने अनलोड कर दिया इसको, तो अनलोड कर दिया तो उसको इमीडिएटली ऊपर उठ जाना चाहिए था, लेकिन क्या हो रहा है धीमे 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 एक घंटे बाद दो घंटे बाद ये अपने ओरिजिनल शेप को या साइज को अचीव कर पाया, तो उसको हम बोलते हैं इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट। तो आप क्या देखेंगे, the delay in regaining the original state by a body on removal of deforming force is called elastic after effect. भाई इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट क्या होता है? इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट का मतलब है कि जो डिले हो रहा है बॉडी को रीगेन करने में, मतलब इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट है ना, आफ्टर इफेक्ट दिखा रहा है, इमीडिएटली करना चाहिए था लेकिन डिले कर गया, तो उसको हमने बोला आफ्टर इफेक्ट है ये, धीमे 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 जब इसका मन करेगा तब आएगा ये। क्लियर है ना? आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट क्या है, इलास्टिक फटीग। इलास्टिक फटीग क्या होता है, इस पे आपको ध्यान देना है, समझिए जरा इलास्टिक फटीग क्या है। देखो इलास्टिक फटीग का मतलब है the loss in strength of material due to cyclic loading and unloading. देखो क्या होता है कि यदि आप किसी मटेरियल को पीरियोडिकली हाँ इस तरह से जो हिट कर रहे हो, हिट कर रहे हो, जैसे मान के चलो आ, कि आपने एक आयरन की शीट ले ली या स्टील का वायर ले लिया, तो या स्टील की शीट ले ली, अब आप उसको हिट कर रहे हो तो आपने हिट करा, उसने अपने साइज को रीगेन करने की कोशिश करी, आपने हिट करा, उसने साइज को रीगेन करने की कोशिश करी, या उसने फैलने नहीं दिया पहली चीज, तो वो भी इलास्टिसिटी है। आप उसको बार बार हिट कर रहे हो, करे जा रहे हो, cyclic loading unloading loading unloading loading unloading, तो आप क्या देखते हैं कि भाई उस मटेरियल के अंदर क्या हो जाए, कुछ टायर्डनेस आ जाएगी, है ना, कुछ थकान हो जाएगी। तो हम क्या देखते हैं कि उस उसकी जो स्ट्रेंथ है वो धीमे धीमे लॉस्ट हो रही है। तो ये जो स्ट्रेंथ है, फटीग का मतलब जनरल जनरली होता है थकान। तो जब हम किसी मटेरियल को साइक्लिक लोडिंग अनलोडिंग करते हैं, जब हम उसको हिट करते हैं, जब हम उसको पीरियडिकली हिट करते हैं, लगातार ऐसे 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 जो लोड कर रहे हैं अनलोड कर रहे हैं, तो हम देखते हैं कि एक टाइम ऐसा आता है कि भाई वो मटेरियल अपनी धीमे धीमे स्ट्रेंथ खोने लगता है, और इस कंडीशन को हम बोलते हैं अब स्ट्रेंथ खो जाएगा तो वो कैसे रीगेन कर पाएगा, तो इसीलिए हमने उसको इलास्टिक फटीग, मतलब इलास्टिसिटी में थकान आ गई, समझ गए। तो इलास्टिक फटीग में क्या होता है, कोई material due to cyclic loading and unloading, loading and unloading के कारण से अपनी जो साइज एंड शेप को रीगेन नहीं कर पाता है, तो उसको हमने बोला इलास्टिक फटीग। आगे हम क्या देखते हैं, इलास्टिक हिस्टेरेसिस। देखिए इलास्टिक हिस्टेरेसिस क्या होता है कि जैसे मान के चलिए हमने किसी मटेरियल पर डिफॉर्मिंग फोर्स लगाया, मतलब स्ट्रेस लगाई, तो स्ट्रेस हमने लगा दी लेकिन उसमें इमीडिएटली स्ट्रेन नहीं हो रहा है। या ऐसे चलो ऐसे बोल देता हूं मैं कि मान के चलिए कि लैगिंग बिहेवियर शो कर रहा है। क्या शो कर रहा है? लैगिंग। मतलब स्ट्रेस और स्ट्रेन में एक लैगिंग बिहेवियर आपको देखने को मिलता है। जैसे मान के चलो मैंने इमीडिएटली स्ट्रेस लगाई तो फिर इमीडिएटली स्ट्रेन होनी चाहिए ना, अगर वो मुझे देखने को नहीं मिल रहा है, और जैसे मान के चलो मैंने स्ट्रेस हटा दी तो मुझे इमीडिएटली क्या मिलना चाहिए, इमीडिएटली फिर जो स्ट्रेन है वो जीरो हो जानी चाहिए। That means मैंने इसको खींचा, मैंने इसको खींचा और खींच के मैंने छोड़ दिया, तो जैसे ही मैंने इसको छोड़ा इसको वापस से इमीडिएटली अपनी पोजीशन पे जाना चाहिए, और अगर ये नहीं जा रही है इमीडिएटली तो उसका मतलब है कुछ लैगिंग हो रही है। क्या हो रही है? लैगिंग। स्ट्रेस आगे और स्ट्रेन पीछे रह गई, जो साथ में काम नहीं चल पा रहा है। देखो जैसे स्ट्रेस लगाई वैसी अगर स्ट्रेन नहीं हो रही है, स्ट्रेस और स्ट्रेन दोनों साथ में नहीं हो रही है एट द सेम टाइम, तो कुछ एनर्जी का लॉस होता है और उस एनर्जी के लॉस को हम बोलते हैं हिस्टेरेसिस। क्या बोलते हैं? हिस्टेरेसिस। तो अगर आप ये देखेंगे कि भाई ये कुछ इस तरह कर्व बनता है, जाने का रास्ता तो ये हुआ, जाने का रास्ता तो ये हुआ, लेकिन आने का रास्ता एज it is नहीं है। जैसे छोड़ दें तो इसी पाथ पे अगर ये नहीं आ पा रही है तो हम क्या बोलेंगे, जैसे ओ ए, अगर ये उसी पाथ पे नहीं आ पा रही है तो हम ये बोलेंगे कि भाई इसमें कुछ एनर्जी का लॉस हो गया है, कुछ एनर्जी का लॉस हो गया, और उस एनर्जी के लॉस को हम बोलते हैं हिस्टेरेसिस। क्या बोलते हैं? हिस्टेरेसिस बोलते हैं। क्लियर है? बात को समझिए जरा ध्यान से, क्या बोलते हैं इसको? हिस्टेरेसिस बोलते हैं। और ये कर्व जितना बड़ा होगा उतनी ज्यादा लैगिंग ये रिप्रेजेंट करता है। तो जितना कर्व ये ज्यादा बड़ा होगा, जितना एरिया इसका ज्यादा होगा, उतना ही इसमें एनर्जी का लॉस हमें देखने को मिलता है। तो इसका जो एरिया होता है इस कर्व का, एरिया बताता है, area represents loss of energy, area represents loss of energy. Clear है? तो, तो इसको हम बोलते हैं हिस्टेरेसिस कर्व भी हम इसको बोलते हैं। क्लियर? नाउ नेक्स्ट होता है पॉइजन्स रेशियो। अब पॉइजन्स रेशियो क्या है? विद इन इलास्टिक लिमिट। अगर हम इलास्टिक लिमिट के अंदर अंदर बात कर रहे हैं तो the ratio of lateral strain to the longitudinal strain, तो हम बात कर रहे हैं पॉइजन्स रेशियो की। तो मैंने यहां पे लिखा Poisson's ratio, lateral strain to the longitudinal strain, longitudinal strain. देखो जब हम किसी भी वायर को या किसी मटेरियल, मटेरियल को जब खींचते हैं या उसको कंप्रेस करते हैं तो क्या होता है, अब आपने इसको खींचा तो खींचा तो भाई लेंथ बढ़ गई, लेंथ बढ़ेगी तो उसका डायमीटर कम हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है। तो ये जो उसकी डायमेट्रिकली तो लॉन्जिट्यूडनल मतलब along the length, along the length, तो लंबाई में जो चेंज आ रहा है, स्ट्रेन आ रहा है, उसको हमने नाम दिया लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेन, और जो डायमीटर में आ रहा है उसको हमने नाम दिया लेटरल स्ट्रेन। क्या नाम दिया? Lateral strain. अभी क्या हो रहा है, लेटरल स्ट्रेन, लेटरल स्ट्रेन हम किसको कंसीडर करेंगे, डायमीटर को इसको। तो यहां पर आपको क्या देखने को मिल जाएगा, डेल एल अपॉन एल, ये भी तो छोटा हो जाएगा भाई। अगर आपने इसको खींच के लंबा कर दिया तो यहां पर ये क्या है, ये थिक की जगह ये थिन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, थिक की जगह ये थिन हो जाएगा। क्लियर है ना, आप इसको समझिए। तो डेल एल बाय एल और अपॉन में क्या आ जाएगा, लेटरल, सॉरी लेटरल है ना, तो del D by D upon में डेल एल बाय एल, ये del D by D into ये आपके पास यहाँ पे एल अपॉन डेल एल, इस तरह से ये कुछ बन जाएगा। और यहाँ पर अगर आप रेशो देखें तो भाई ये इसका कोई देखें तो इसकी कोई यूनिट नहीं होती, कोई डायमेंशन नहीं होती, पॉइजन्स रेशो, और इसकी वैल्यू प्रैक्टिकली जो होती है दैट इज 0 टू 0.5। मतलब अगर आप लेटरल और लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेन का रेशो निकालेंगे तो कितना आएगा, 0 टू 0.5। अब इस पर कुछ न्यूमेरिकल के लिए हम अलग से सीरीज लेकर के आपके लिए जरूर आएंगे। इसके बाद अगर आप चाहते हैं कि आप अपने एग्जाम में बहुत शानदार स्कोर करें तो आप एडुकार्ट का ये जो सैंपल पेपर है इसको जरूर से ट्राई करें। इसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है। ओके, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत बहुत ज्यादा यूजफुल रहेगी, तो आप इसको परचेज करें और प्रैक्टिस करें। प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी, चाहे आप परचेज करें, सिर्फ परचेज करने से ही कुछ नहीं होगा, प्रैक्टिस करो, ट्रस्ट मी गाइज, ये आपको हेल्पफुल होगा बहुत ज्यादा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और ज्यादा जरूरी बात यह है कि आपको समझना है, पौने बारह का टाइम हो चुका है और आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, तो जरूर से शेयर करें। इसके अलावा मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको इस वीडियो में कितनी हेल्प हो पाई, क्योंकि आप अगर कमेंट करेंगे that will be great motivation for me guys. तो आपके कमेंट का मैं वेट करूंगा और मुझे लगेगा कि अगर आपका जो कमेंट है ये बिल्कुल आप ये समझ रहे हैं ना कि मैं आपसे क्या कहना चाह रहा हूं। मैं आपसे कहना चाह रहा हूं कि अगर आप सच में कमेंट करते हैं तो मुझे दिल से खुशी होगी और लगता है कि आपने जो वर्क किया है वो थोड़ा सा सार्थक हो पाया है। हाँ, तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना ताकि आप ज्यादा से ज्यादा मुझसे जुड़े रह सकें और जो भी वन शॉट नेक्स्ट वीडियोस आपके लिए आने वाली हैं वो आपको मिल सकें। सो इस वीडियो के लिए इतना ही, तब तक के लिए thank you so much guys, thanks a lot, see you again in the next video, thank you.